Hi and hello everyone, uh, welcome back to another lecture in the crash course series, the Biology 360. ठीक है, आज finally my setup is back. बहुत दिनों से ये सेंस बोर्ड का लाइसेंस एक्सपायर हो गया था, तो आज मैंने uh, मेरी फेवरेट अनअकैडमी की टीम से कहा कि यार ऐसा है कि सेंस बोर्ड एक्सपायर हो गया, बच्चे पीछे पड़े हुए हैं कि सर इस पे पढ़ाओ, इस पे पढ़ाओ, इस पे पढ़ाओ। तो मैंने कहा कि यार ठीक है, फाइनली जो है अपना बोर्ड जो है अब एक्टिवेट हो चुका है and we are back in form बिल्कुल से। ठीक है, क्या बात है। तो कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे एंड आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Sexual Reproduction in Flowering Plants. बड़ा ही प्यारा सा, बड़ा ही छोटा सा, क्यूट सा, नन्ना सा, मुन्ना सा टॉपिक है। तुम्हारा पूरा अटेंशन स्क्रीन के ऊपर, टॉपिक की क्लैरिटी की गारंटी मेरी। डेढ़ से दो घंटे के बीच में हम लोग इसको प्रॉपरली डन एंड डस्टेड बिल्कुल से कर रहे होंगे। क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। तो तुम्हें आवाज आ रही है मेरी, मैं दिखाई दे रहा हूं? एक मिनट रुक जाओ जरा सा, मेरा लैप पता नहीं क्या हो जाता है, मेरी चैट हैंग कर जाती है यार। वन सेकेंड गाइस प्लीज। ठीक है, बस सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडियो सेटअप के साथ यही है कि यहाँ मैं चैट कम देख पाऊंगा, ठीक है, मगर कोई बात नहीं वाले सर, इतना तो चलता है, इतना हम लोग जो है बिल्कुल से एडजस्ट बिल्कुल से करके रख लेंगे। अब कहानी को बहुत ध्यान से सुनना और समझना, कहानी की शुरुआत करते हैं हम लोग बिल्कुल से, ठीक है। हमने ऑलरेडी काफी सारे टॉपिक्स को इस क्रैश कोर्स में कर लिया है, जो कि मैं ऑलरेडी एक बार तुम्हारे सामने एक चेकलिस्ट टाइप कर रख दूं कि जो भी बच्चे रेगुलर हैं उनका एनाटॉमी हो चुका, प्रैक्टिस प्लस ये फोटोसिंथेसिस हो चुका, रेस्पिरेशन हो चुका, ट्रांसपोर्ट हो चुका, सेल हो चुका, cell division, MBI, principle, evolution, biotech ये हो चुका। उसके साथ साथ ह्यूमन Reproduction लास्ट का थोड़ा पार्ट छोड़ के बाकी हो चुका। आज हम लोग Plant Reproduction पे हैं, कल से ह्यूमन फिजियोलॉजी पर will be diving in. बड़ा ही प्यारा सा, बड़ा ही बेहतरीन सा topic, will be getting it done and dusted. ठीक है, अब कहानी की शुरुआत करेंगे। बिफोर we start एक बहुत ज्यादा जरूरी जानकारी, जो भी लोग लखनऊ से हैं या लखनऊ के आसपास से हैं, एक once in a lifetime opportunity नहीं मैं कहूंगा इसको, लाइफ में और बहुत अपॉर्चुनिटीज आएंगी, लेकिन हाँ एक ऐसा session molecular basis of inheritance पर हम लोग करने जा रहे हैं संडे को, यानी कि नाइनटीन्थ फरवरी को सुबह साढ़े दस बजे से। ये एक फ्री ऑफलाइन क्लास होने वाली है जिसमें अगर तुम ढंग से सॉल्व नहीं करते हो तो सही में डंडे पड़ेंगे। यहां मैं सिर्फ बोलता हूं कि तुम्हें डंडे पड़ेंगे हवा हवा में, यहां मैं लिटरली तुम्हें डंडे पड़ सकते हैं, तो इसके रिस्क के साथ तैयार रहना। लेकिन जो भी यहां पर पहुंच रहा है उसके लिए गारंटी कि ये टॉपिक लगाम लग जाएगी। प्रैक्टिस, क्लैरिटी मेरी जिम्मेदारी, ठीक है। इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लो, मैं टेलीग्राम पे भी लिंक डाल दूंगा, या इस नंबर पे कॉल कर लो। You can register, there are limited seats only, please remember this, ठीक है। तो लखनऊ वालों के लिए खास जानकारी मैंने बता दी। अब हम टॉपिक की शुरुआत करते हैं और मुद्दे के ऊपर आते हैं। Sexual Reproduction in Flowering Plants को समझते हैं, ठीक है।
अभी रिसेंट में हमने आ, क्या बोलते हैं, हमने नहीं, रिसेंट में मे बी कुछ लोगों ने, तुमने भी नहीं क्योंकि तुम भी पढ़ाई कर रहे हो, मैं भी पढ़ा रहा हूं, तो अभी बहुत ही खतरनाक एक वीक चल रहा था, वैलेंटाइंस वीक, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने फूल पत्ती लोगों को बांटा होगा, फूल ही बांटा होगा, पत्ती कौन ही बांटता है, ठीक है। लेकिन हाँ, ओवरऑल कहने का मतलब आज हम देखेंगे क्या ये फ्लावर लोगों को एक दूसरे को बांटने के लिए बना है, कि ये फूल एक पौधे का जीवन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिस्टम है जो ओवरऑल जो है उसका डिजाइन फिक्स करके रखता है, उस डिजाइन एज इन उसकी लाइफ साइकिल पैटर्न्स को फिक्स करके रखता है। जरा सा हम लोग इस चीज को समझते हैं, ठीक है। तो हमें सबसे पहले ना Sexual Reproduction flowering plant जाने से पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि why there is a flower, what is the purpose of existence of a flower, ठीक है। तो फूल पत्ती, पत्ती का तो काम चलो फोटोसिंथेसिस वगैरह, फ्लावर is the क्या, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। कहां गया मेरा पेन, रुको। जहां तक मैं फ्लावर की बात करूंगा, मैं बात करूंगा किसकी, रिप्रो सेंस बोर्ड। तुम आज अपडेट हुए हो, तुम्हें क्या हो गया है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की मैं बात करूंगा, ठीक है। तो अगर तुमने कभी किसी बागीचे से कोई फूल चुराया हो तो तुम याद रखना तुमने क्या किया है, तुमने एक पर्टिकुलर पौधे से उसका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन चुराया है, ठीक है, ध्यान रखना। अगर तुमने ये फूल तोड़ करके कि क्या ही हो रहा है क्लास में, बट चलो कोई बात नहीं, मुद्दा है तो मुद्दा है, लेट्स डिस्कस, ठीक है। तुमने कभी किसी को दिया है तो तुम क्या कर रहे हो समझना, तुम किसी की लाइफ साइकिल को रोक करके फूल बांट रहे हो, उसको समझने की हम लोग बहुत ध्यान से कोशिश करेंगे, ठीक है। Now getting back over here, अब अगर मैं सच फ्लावर की बात करता हूं तो हमें बेसिकली ना सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को समझना पड़ेगा, then we are will be getting into it, ठीक है। सबसे पहला टर्म मेरे पास आता है स्पोरोफाइट, दूसरा टर्म मेरे पास आता है स्पोरोफिल, तीसरा टर्म मेरे पास आता है स्पोरेंजियम। बिना इसको पढ़ाए आगे कुछ नहीं समझ आएगा। चौथा टर्म मेरे पास स्पोरोफाइट हो गया, स्पोरोफिल हो गया, स्पोरेंजियम हो गया, फिर टर्म आता है मेरे पास स्पोर, फिर टर्म आता है मेरे पास क्या, गमीटोफाइट, फिर मेरे पास टर्म निकल के आता है क्या, गमीट की मैं बात कर रहा हूं। तो मैं इन विचित्र विचित्र भांति भांति के टर्म्स की बात करता हूं। कौन सा कौन सा, sporophyte, sporophyll, sporangium, spore, gametophyte और गमीट। सबसे पहले इन टर्म्स में हमें क्लैरिटी लेनी जरूरी है, बिकॉज जब तक इन पे क्लैरिटी नहीं आएगी हमें आगे कुछ भी समझ नहीं आएगा, तो बहुत ध्यान से सुनना। स्पोरोफाइट, इसका मतलब क्या हुआ, sporophyte is something that we call as a spore bearing body. Sporophyte का क्या मतलब है, एक ऐसी बॉडी जो कि स्पोर को बियर करे, that is a sporophyte. As in अगर सपोज करो मैं खुद का एग्जांपल लेता हूं, लेट अस से मैं ठीक है, आज से मैं प्रणव नहीं, आज से मैं एक स्पोरोफाइट हूं, लेट अस से। तो अगर मैं एक स्पोरोफाइट हूं, it means I will be bearing spores. Let us say ये पेन, ये पेन एक स्पोर है, ठीक है। तो अब ऑब्वियस सी बात है, ये पेन मेरे सर पे भी मैं रख सकता हूं बिल्कुल से, है ना, ये पेन मैं यहां भी रख सकता हूं, यानी कि मैं लेकिन सब जगह नहीं रख सकता, पेन मेरे पास एक ही है, बात समझ रहे हो। So if I am the sporophyte, this is the spore, this spore must be at a particular जगह पर जान करके रखना। कहां पर होगा पर्टिकुलर? लेट अस से मेरा ये हाथ, ये सेगमेंट पे मैंने स्पोर रखा, तो I am the sporophyte, this hand will be called as the sporophyll. बात समझ में आ रही है? तो I am the sporophyte, मेरा ये हाथ स्पोरोफिल है। अब ये पूरे हाथ पे तो स्पोर नहीं लगे, इस हाथ पे एक स्पेसिफिक जगह पर स्पोर है, तो इस हाथ के इस पोर्शन को मैं कहूंगा स्पोरेंजियम। तो स्पोरोफाइट, स्पोरोफिल, स्पोरेंजियम और इस पे आ गया स्पोर। बात समझ में आ रही है क्या? क्लैरिटी आ रही है इस चीज के ऊपर? हम स्पोरोफाइट की बात करते हैं, स्पोरोफिल की बात करते हैं, स्पोरेंजियम की बात करते हैं, और इसके अंदर क्या एग्जिस्ट करता है? स्पोर एग्जिस्ट करता है। अब अगर ऐसा मैं फ्लावर की बात करूंगा तो वहां पर भी मैं रिलेशनशिप कुछ ही पल में रिलेशनशिप यहां पे एस्टेब्लिश करता हूं, लेकिन वहां जाने से पहले एक दो और जरूरी चर्चा। इन टर्म्स को जब भी हम पढ़ते हैं, समझते हैं और सीखते हैं, याद रखना इन सबके पीछे हम एक और शब्द यूज कर सकते हैं माइक्रो, और एक और शब्द यूज कर सकते हैं मेगा। माइक्रो और मेगा का क्या अर्थ है, इसको समझने की कोशिश करना। माइक्रो मतलब छोटा, मेगा मतलब बड़ा। ये भाषा तो तुम हमेशा से सुनते ही चले आओ, आए होगे। तो जब भी मैं कहूं माइक्रो, let us से मैं कहूं माइक्रोस्पोरोफिल, या मैं कहूं मेगास्पोरेंजियम, या मैं कहूं माइक्रोस्पोर, तो माइक्रो जो शब्द है ये करस्पॉन्ड करता है, ये रिलेट करवाता है किसके साथ? मेल के साथ मैं मेंशन कर रहा हूं। और मेगा जो शब्द है वो रिलेट करवाता है किसके साथ? फीमेल के साथ। तो यहां तक सबके दिमाग में चीजें रह सकती हैं क्या? एक बार चैट में मेंशन कर दो। तो मैं यहां पर micro, microsporophyll, megasporophyll, microsporangium, megasporangium, microspore, megaspore, ऐसे बहुत सारे शब्दों का इस्तेमाल करता रहूंगा। अभी थोड़ी देर में मैं इसको आगे ले जाकर के लिंकअप करता हूं एक फ्लावर के साथ, ठीक है। लेकिन वहां जाने से पहले एक शब्द और आता है गमीटोफाइट, और एक शब्द और आता है गमीट। गमीटोफाइट का अर्थ क्या है? Something that bears a gamete is called as a gametophyte. What is a sporophyte? Something which bears a spore is what you call as a sporophyte, and gametophyte is something which bears a gamete, okay? And gamete is simply, हाँ, gamete तो gamete होता है। बोले सर गमीट क्या होता है? उसी को हम इस चैप्टर पर आगे पढ़ने जा रहे हैं। ये फंडामेंटल्स हैं, यहां तक समझ में आए? आज कम लोग क्यों आए हैं भाई? हाँ, आज फिर से लोग बंक मारे, बहुत ही बढ़िया। जो भी लोग बंक मार के इसकी रिकॉर्डिंग देखते हैं ना, मैं एक बात बता दूं, क्वांटाइजेशन ऑफ टाइम, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हमें एक बहुत फॉल्स सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन चाहिए होता है।
लाइव क्लास करके अगर तुम एक स्केड्यूल बना के करते हो ना, तभी आदत सुधरती है, ठीक है, ध्यान रखना है इस चीज को, नहीं तो आउटपुट जो है कम देखने को मिलता है, जान के रखेंगे। खैर हम आगे मुद्दे पर चलते हैं, इस फैक्टर को दिमाग में डाल करके, चिपका करके, बिठा करके रखेंगे। अब जब मैं सच एक फ्लावर की बात करता हूं, ठीक है, ध्यान से समझना, फ्लावर की बात करूंगा तो मेरे पास ये ऊपर इस प्रकार से मैं एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूं, ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, कुछ इस प्रकार से मैंने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया। उसके बाद इसके बाजू में मैं कुछ और भी स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करता हूं, बहुत ध्यान से नोटिस करना, बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करना, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद मैंने कुछ इस प्रकार से यहां पर भी बिल्कुल से स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ किया, ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है, हाँ क्लैरिटी के साथ सुनते चलना बिल्कुल, ठीक है, फोकस here. तो ये हमने स्ट्रक्चर्स को देखा, अब ध्यान से ऑब्जर्व करो, यहां पर हमें क्या देखना है। ये मेरे पास मेल और फीमेल स्ट्रक्चर्स हैं, उसके साथ बाकी तुम पेटल वेटल वेटल बिल्कुल से बना लो। ये हमने बनाया, फिर हमने ये बनाया, फिर हमने कुछ यूं बनाया, फिर हमने ये बनाया, फिर हमने जो है बिल्कुल से कुछ यूं बनाया, ठीक है। कुछ इस तरीके से हमने यहां पर स्ट्रक्चर को बना करके देखने की कोशिश करी। अब इस स्ट्रक्चर में कौन सा पार्ट क्या है, तो अगर मैं बेसिक सी लेबलिंग की बात करता हूं तो ध्यान से सुनना और समझना। मेरे पास ये जो सबसे ऊपर का पार्ट है, this is your stigma, this is your style, this is your ovary. इसके अंदर ओव्यूल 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 आते हैं, ठीक है। This is your female part, जिसको तुम कार्पेल पिस्टिल के नाम से तुमने काफी बार से बिल्कुल सुना होगा, ठीक है। दूसरा मेरे पास ये मेल स्ट्रक्चर है, इसमें मेरे पास ये और ये, ये मेरे पास क्या है, मेरे पास ये स्टेमेन है, जिसमें इस स्ट्रक्चर को मैं एंथर कह रहा हूं, इस स्ट्रक्चर को मैं फिलामेंट कह रहा हूं। बात समझ में आ रही है क्या? तो मेरे पास ये स्टिग्मा है, ये स्टाइल है, ये ओवरी है, ये मेरे पास एंथर है, ये मेरे पास फिलामेंट है, मैंने इसको स्टेमेन कहा। जब मैं एक फ्लावर की बात करता हूं तो फ्लावर में दो प्रकार के वॉल्स होते हैं, एक को मैं रिप्रोडक्टिव वॉर्ल कहता हूं, एक को मैं नॉन रिप्रोडक्टिव वॉर्ल कहता हूं। समझने की कोशिश करना, ठीक है, बहुत ध्यान से फोकस करके चलेंगे, ठीक है। अब मेरे पास रिप्रोडक्टिव वॉर्ल कौन से हैं? मेरे पास ये जो फीमेल स्ट्रक्चर है, ये जो मेल स्ट्रक्चर है, ये रिप्रोडक्टिव वॉल्स हैं, बाकी सारे के सारे नॉन रिप्रोडक्टिव वॉल्स हैं। अब समझना, अगर मेरे पास पूरा पौधा एक स्पोरोफाइट है तो उसमें खिला हुआ ये फूल और उस फूल में ये जो स्टेमेन है और ये जो पिस्टिल है, ये मेरे पास माइक्रो और मेगास्पोरोफिल हैं। दिमाग में रह सकता है क्या कि माइक्रोस्पोरोफिल क्या है, मेगास्पोरोफिल क्या है? तो ये मेरे पास माइक्रोस्पोरोफिल है जो मेल यहां पर स्पोर बनेगा, और ये मेरे पास मेगास्पोरोफिल है जहां पर मेरे पास फीमेल स्ट्रक्चर्स का डेवलपमेंट होगा, यानी मेगास्पोर्स और माइक्रोस्पोर्स का डेवलपमेंट होगा। यहां तक क्लियर है सबको? क्लैरिटी आई क्या? इन स्ट्रक्चर्स के बारे में मैंने तुम्हें बिल्कुल से बताने की कोशिश करी, जिसको तुम्हें दिमाग में डाल करके, चिपका करके, बिठा करके बिल्कुल से रख लेना है। I hope so यहां तक सबको चिल पिल क्लैरिटी के साथ डन एंड डस्टेड, ठीक है।
अब इसके बाद हम लोग थोड़ा और आगे चलते हैं और दो तीन और चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। अब मैं एक एक स्ट्रक्चर को पकड़ के समझाऊँगा। सबसे पहले मेल स्ट्रक्चर को समझेंगे, सबसे पहले गमीटोजेनेसिस या स्पोरोजेनेसिस को समझेंगे, ठीक है। तो चैप्टर को कैसे पढ़ेंगे, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस पढ़ाऊँगा, मेगास्पोरोजेनेसिस पढ़ाऊँगा, फिर मेल और फीमेल स्ट्रक्चर पढ़ाऊँगा, फिर फर्टिलाइजेशन पढ़ाऊँगा। यह है आज का हमारा जो है मेन लेक्चर। क्या कह रहे हो sir? Please repeat the definition of previous slide. You please wait, है ना, वंस द रिकॉर्डिंग कम्स ऐसे स्क्रॉल करना, मुझे मुझे फिर से प्ले कर लेना, you will listen to it again, ठीक है, है ना। अब आगे ध्यान से सुनना। अब मैं सबसे पहले यहां पर डिस्कस करने जा रहा हूं मेल पार्ट्स को, ठीक है। अब मेल पार्ट को देखना, यह है मेरे पास स्ट्रक्चर, है ना, स्टेमन आ गया, एंथर एंड फिलामेंट की मैं बात कर रहा हूं जरा सा। अब ये थोड़ा मोड़ा भागता दौड़ता दिखेगा कभी कभी मुझे, इसको यहां ले आते हैं। हाँ, तो मैं मेल पार्ट्स की बात कर रहा हूं, ध्यान से देखना। मैंने क्या किया, मैंने इसका एक सेक्शनल व्यू को देखने की कोशिश करी, और जब मैंने इसके एक सेक्शनल व्यू को देखने की कोशिश करी तो मुझे कुछ इस प्रकार से एक तितली देखने को मिली। कुछ इस प्रकार से हमें एक स्ट्रक्चर देखने को मिला। इस स्ट्रक्चर में क्या था मेरे पास, यहां पर तुम देखोगे एक गोला ऐसे इधर था, एक गोला ऐसे इधर था, एक गोला ऐसे इधर था और एक गोला ऐसे इधर था। बात समझ में आ रही है क्या? तो मेरे पास इसका एक सेक्शनल व्यू तुम यहां पर देख पा रहे हो, ठीक है। अब इन स्ट्रक्चर्स को एक बार समझने की कोशिश करना, बहुत ध्यान से देखना, ठीक है, बहुत ज्यादा ध्यान से फोकस करके चलें, ठीक है। अच्छा, अब इसमें क्या है देखो, this is your anther, this is your filament, this whole structure is your stamen. If I look at a sectional view of this structure, you see something like this, ठीक है। इसमें मेरे पास ऊपर से ये जो दिख रहे हैं, यहां पर वॉल लेयर्स लगे हुए हैं। सबसे ऊपर की लेयर को मैं एपिडर्मिस कहता हूं। उसके बाद मेरे पास एक लेयर होती है जिसको मैं एंडोथीशियम कहता हूं। फिर मेरे पास मिडिल लेयर्स होते हैं और सबसे अंदर की तरफ मेरे पास होता है टपेटम। ये मैं लेयर्स की बात कर रहा हूं यहां पर, ठीक है। इसके बाद ध्यान से समझना, मेरे पास यहां पर अंदर की तरफ की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर प्रेजेंट होता है क्या, स्पोरोजिनस टिश्यू। किसकी बात कर रहा हूं? स्पोरोजिनस टिश्यू की मैं बात कर रहा हूं, जो कि यहां पर अंदर की तरफ बिल्कुल से प्रेजेंट होता है, ठीक है। जब मैं एक शब्द का इस्तेमाल करता हूं स्पोरोजिनस, इसका मतलब क्या होता है? स्पोर बनाने वाला टिश्यू। तो स्पोरोजिनस टिश्यू की मैं बिल्कुल से यहां पर बात कर रहा हूं, क्लैरिटी रखना। तो ये बन गया तुम्हारे पास क्या, स्पोरोजिनस टिश्यू यहां पर, ठीक है। अब ध्यान से सुनना इस चीज को, मेरे पास इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में ये जो पूरा स्ट्रक्चर है इसको मैं क्या मेंशन करता हूं, माइक्रोस्पोरेंजियम। अब भाषा को बहुत ध्यान से समझना। मैंने क्या कहा था, अगर मैं एक स्पोरोफाइट हूं तो मेरा हाथ एक स्पोरोफिल है, ये पोर्शन एक स्पोरेंजियम है और इसके ऊपर एक स्पोर आ गया। बात समझ में आ रही है क्या?
ये हमने बेसिक से स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कशन किया था। सेम तरीके से अगर मैं यहां पर भी डिस्कशन को कंटिन्यू करता हूं, ठीक है, तो यहां पर भी डिस्कशन को कंटिन्यू करने पर तुम्हें यह समझ में आएगा कि मैंने इस कंप्लीट स्ट्रक्चर के लिए एक नाम यूज किया, क्या, माइक्रो स्पोरोफिल शब्द का इस्तेमाल किया, और मैंने इस स्ट्रक्चर के लिए शब्द यूज किया माइक्रोस्पोरेंजियम। आप समझ में आ रही है क्या कि microsporophyll is having microsporangium. Now the question comes, how many microsporangium? तो यू हैव 1 2 3 4। इसके लिए स्ट्रक्चर के लिए एक वर्ड यूज करते हैं, टेट्रास्पोरेंजिएट शब्द का इस्तेमाल करते हैं। दिमाग में रहेगा क्या? तो मैं यहां पर क्या मेंशन करता हूं, ये टेट्रास्पोरेंजिएट स्ट्रक्चर है यहां पर जो तुम अपने सामने देख पा रहे हो। क्या यहां तक चीजें समझ में आई क्या? हमें चार चार माइक्रोस्पोरेंजियम देखने को मिल रहे हैं, तो मैंने इसको टेट्रास्पोरेंजिएट कहा। अब अगर मैं इस पर्टिकुलर एंथर के व्यू की बात करता हूं तो ध्यान से समझना, मेरे पास ये जो एंथर का व्यू है यहां पर तुम देखोगे, मेरे पास यहां पर एक ये सेक्शन है और मेरे पास यहां पर एक ये सेक्शन है, ठीक है। तो मैं इस स्ट्रक्चर को कहता हूं बाइलोब्ड। क्यों? क्योंकि इसमें दो लोब प्रेजेंट हैं। तो इस शब्द का एक इस्तेमाल होगा क्या, बाइलोब्ड टर्म का मैं इस्तेमाल कर रहा हूं। टर्म के ऊपर बिल्कुल से क्लैरिटी रखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। दूसरा जो शब्द मेरे सामने निकल करके आता है, ध्यान से समझना कि हर एक लोब में दो चेंबर हैं, राइट, कि बाइलोब्ड है और हर लोब में दो चेंबर हैं, इसलिए हर लोब को मैं डाईथीकस कहता हूं। डाईथीका, थीका का मतलब होता है चेंबर। तो मैं I can see, see try to understand, this is the structure. I am calling this structure is having 4 microsporangium, so I call this structure as tetrasporangiate. मैंने क्या कहा? टेट्रास्पोरेंजिएट। मैंने फिर कहा कि this very structure is a bilobed structure. Now what I am telling you is कि every lobe is having 2 theca. Now these, these are the 2 theca, इसके कारण मैं इसको डाइथीकस कहूंगा। तो क्या ये कीवर्ड समझ में आ रहे हैं क्या कि बाइलोब्ड का मतलब क्या होता है? क्या कह रहे हो? 7। यार एक बात मुझे बताओ, ठीक है, जब एक क्लास लाइव चल रही है, है ना, एक फ्री क्रैश कोर्स हो रहा है, तो क्रैश कोर्स में तुम लेट क्यों आते हो, मुझे ये बताओ, मुझे समझ नहीं आता। देखो एक सिंपल सा रूल बना लो अपनी जिंदगी में, तुम्हारे लिए एक जेन्युइन एडवाइस दे रहा हूं, ठीक है। इस टाइम पर ना पेपर को 2 महीने बचे हैं, है ना, अपनी प्रोडक्टिविटी कैलकुलेशन करके क्लास किया करो। मैं साफ-साफ तुम्हें एक एडवाइस दे रहा हूँ, जो भी बच्चे लेट ज्वाइन करते हैं, पहले ज्वाइन करते हैं, या कभी का काफ़ी बार ऐसे भी लगता है हमें तो आता है, हमने तो पढ़ा होगा, ठीक है, एक क्वेश्चन पेपर और सारी हवा फुस हो जाती है। तो ध्यान रखो, क्लास में टाइम पे आना सीखो। यही क्लास जब मैं प्लस पे ले रहा होता हूँ ना, किसी की हिम्मत नहीं लेट ज्वाइन करे, या तो नहीं ही आते हैं, ठीक है, तो आया करो तो टाइम पे आया करो, इसको जान करके रखें बिल्कुल से, ठीक है। चलो अब यहां पर वापस आएंगे और इसको समझ करके बिल्कुल से रखेंगे। तो मैंने क्या-क्या कीवर्ड्स बताया उसको समझना। अब देखो ये मिस होगा ना, मैं आगे यूज करूंगा टर्म तो तुम्हारे बाउंसर जाएगा, ऊपर से निकल जाएगा, ध्यान रखो टाइम पे आया करो, ठीक है। अब आगे सुनो ध्यान से, कीवर्ड्स क्या-क्या निकल करके आए। कीवर्ड नंबर 1 मेरे पास निकल के आया बाइलोब्ड, ठीक है। कीवर्ड नंबर टू निकल के आया मेरे पास क्या? टेट्रास्पोरेंजिएट। कीवर्ड, अरे यार ये फिर से भाग जाता है, मैं ये भूल जाता हूँ कभी-कभी, ठीक है। मैं ना ऑफलाइन जब पढ़ाता हूँ ना तब भी मेरा बोर्ड भाग जाता है अपने आप, ठीक है, जबकि मैं बहुत टेक सेवी एजुकेटर हूँ, है ना, उसके बाद भी मेरे साथ ऐसा होता है। अब लौट के आएंगे तो बाइलोब टेट्रास्पोरेंजिएट, फिर मेरे पास एक शब्द आता है डाइथीकस। एक एक टर्म पे क्लैरिटी रखो। बाइलोब मतलब एक लोब इधर एक लोब इधर, डाइथीकस मतलब एक लोब में दो theca, every lobe is having two theca, that is dithecous. Tetrasporangiate मतलब चार चार माइक्रोस्पोरेंजियम के प्रेजेंस की मैं बात कर रहा हूं। यहां तक क्लैरिटी है सबको क्या? यहां तक चीजें समझ में आई कि बाइलोब क्या है, टेट्रास्पोरेंजिएट क्या है, डाइथीकस क्या है? इसके मतलब को अपने अंदर भर के संभाल करके रख लेना। अब हमारे सामने जो मूलभूत सवाल आता है वो ये आता है कि सर ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है इसमें यहां पर जो स्पोरोजीनस टिश्यू है इसमें किस प्रकार से पॉलन ग्रेन्स का फॉर्मेशन हो रहा है, जरा इस सवाल को एड्रेस करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ध्यान से सुनना। तो होता क्या है, बहुत ध्यान से सुनो। मेरे पास यहां पर प्रेजेंट है क्या, बोले पता नहीं सर आप ही बताओगे क्या है। यहां पर प्रेजेंट है स्पोरोजीनस टिश्यू की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। स्पोरोजिनस टिश्यू में माता सेल्स होते हैं, ठीक है। इंग्लिश में पढ़ रहे हैं तो <laughs> हिंदी में माता सेल कोई नहीं कहता, मैं ऐसे ही कह रहा था। तो स्पोरोजिनस टिश्यू में हमारे पास यहां पर होते हैं मदर सेल्स। इन मदर सेल्स को प्यार से या तो तुम कह लो माइक्रोस्पोर मदर सेल, या तो कह लो तुम इनको पॉलन मदर सेल, या तो तुम कह लो स्पोर मदर सेल। यानी तुम इनको एमएमसी कह लो, तुम इनको पीएमसी कह लो, तुम इनको एसएमसी कह लो, तीनों शब्द is fine, कोई इसमें दिक्कत वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। तो हमारे पास यह माइक्रोस्पोर मदर सेल है, पॉलन है, स्पोर मदर सेल है, ऐसा शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। अब ये माता सेल है, ये तुम्हारे पास एक डिप्लॉइड सेल है, स्पोरोजीनस है। स्पोरो मतलब स्पोर, जेनस मतलब बनाना, जनरेट करना। तो एक स्पोरोजीनस सेल क्या बनाएगा? स्पोर बनाएगा। कौन सा स्पोर बनाएगा? अगर माइक्रोस्पोर मदर सेल है तो माइक्रोस्पोर बनाएगा, अगर मेगास्पोर मदर सेल है तो क्या बनाएगा? मेगास्पोर बनाएगा। अब आगे सुनो ध्यान से कि कैसे बनाएगा ये माइक्रोस्पोर, ठीक है। तो ध्यान से समझना, हमारे पास ये मुस्कुराता हुआ मुस्कान की चमकान के साथ, ठीक है, ये कौन है? माइक्रोस्पोर मदर सेल। ये माइक्रोस्पोर मदर सेल एक डिप्लॉइड सेल है, इसके अंदर फट से मियोटिक डिवीजन हुआ। अब तुम्हें पता होना चाहिए कि एक बार मियोसिस होती है और चार सेल बनते हैं, तो इसके चार सेल बने, एक दो तीन, चार। ये चारों के चारों कैसे हैं? हैप्लॉइड सेल्स हैं। मजे की बात यह कि हर एक सेल इज कवर्ड, मतलब overall this structure is covered and in fact this structure is covered by this very thing that we call as क्या? कैलोज की लेयर से कवर्ड स्ट्रक्चर है। इस स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं क्या? माइक्रोस्पोर टेट, फिर गायब हो गया, कुछ तो प्रॉब्लम है जो मैं समझ नहीं पा रहा हूं, ठीक है। हाँ, इसको हम क्या कहते हैं? माइक्रोस्पोर टेट्राड के नाम से जानते हैं। मेरे हिसाब से यहां तक कोई भी प्रॉब्लम किसी को भी होनी नहीं चाहिए। टेट्राड क्यों? क्योंकि चार स्ट्रक्चर का एक झुंड है, तो मैंने इसे माइक्रोस्पोर टेट्रा, अब ऐसा दिखता नहीं, this is just to understand, ठीक है। तो हमारे पास क्या बना? माइक्रोस्पोर टेट्राड बना, ठीक है। अब क्या होता है, ध्यान से समझना, इसमें देखो एक डेटा सबसे पॉइंट नंबर वन निकल के आया कि one meiosis is equal to one pollen या वन माइक्रोस्पोर टेट्राड मैं कह सकता हूं। बात समझ में आ रही है क्या? अब क्या होगा देखो, each cell of the tetrad, ये मेरे पास एक हैप्लॉइड सेल है टेट्राड का, इसके अंदर माइटोटिक डिवीजन होगा। कौन सा डिवीजन होगा? Mitotic division. तो इस सेल में हुआ माइटोटिक डिवीजन, एक बड़ा सा सेल बनता है और एक छोटा सा सेल बनता है। इस बड़े वाले सेल को अगर मैं प्यार से नाम दूं तो इस वाले को हम लोग कहते हैं प्यार से वेजिटेटिव सेल, और इस छोटे वाले सेल को हम लोग कहते हैं क्या? Generative cell. वेजिटेटिव सेल जैसा कि तुम्हें दिख रहा है बड़ा वाला सेल है, तो ध्यान से समझ के रखना, ये मेरे पास larger one is the vegetative cell. तो ये जो डिवीजन हुआ ये सिमेट्रिक डिवीजन नहीं था, ये डिवीजन एसिमेट्रिक डिवीजन है। You get a large cell and you get a small cell. So this is a vegetative cell, this is a generative cell. अब इसके नाम में ही वेजिटेटिव है, खाने पीने से रिलेटेड है। समझ करके रखना इस चीज को कि ये जो वेजिटेटिव सेल है इसको प्यार से ट्यूब सेल भी कहते हैं। क्या कहते हैं प्यार से? इसको प्यार से इसका घर का नाम ट्यूब सेल भी है। क्यों कहते हैं ट्यूब सेल? क्योंकि ये भविष्य का पॉलन ट्यूब बनाने वाला पर्टिकुलर सेल है, जो कि तुम्हारे दिमाग में बिल्कुल से होना चाहिए। यहां तक क्लियर है सबको? तो हमारे पास ये ट्यूब सेल या वेजिटेटिव सेल है, दूसरा ये जनरेटिव सेल है। Now try to understand what is going to happen, ठीक है। इसको जूम आउट करेंगे, इसको उठा करके इधर भेज देंगे, ठीक है। Now what is suppose to happen, try to understand this, कि inside this cell one more division will take place. In the generative cell this nuclei will divide into, now try to understand, this is haploid, this is also haploid and this is also haploid, ठीक है। यहां एक न्यूक्लियाई है, this is haploid, यहां पर डिवीजन होगा माइटोटिक और यहां दो न्यूक्लियाई बनेगा।
अब ये दो न्यूक्लियाई में से ये दोनों के दोनों हैप्लॉइड न्यूक्लियाई हैं और इन प्यारे प्यारे न्यूक्लियाई को, इन हैप्लॉइड न्यूक्लियाई को हम लोग प्यार से कहते हैं स्पर्म न्यूक्लियाई के नाम से जानते हैं। क्या मेरी बात सबको समझ में आ रही है क्या? तो अभी तक यहां पर क्या हुआ, पर्टिकुलरली मुझे यहां पर आकर के मिल गया स्पर्म न्यूक्लियाई। ये वही स्पर्म न्यूक्लियाई है जिसको तुम प्यार से मेल गमीट के नाम से जानते हो। तो ये क्या है तुम्हारा? मेल गमीट। इसका मतलब एक बार फटाफट से हम लोग रिकैप करने की कोशिश करेंगे। मेरे पास यहां पर एक पर्टिकुलर सेल था जिसको कि मैंने कहा क्या, पॉलन, सॉरी, जिसको कि मैंने कहा क्या, माइक्रोस्पोर मदर सेल। इसमें डिवीजन हुआ, मुझे चार तुम्हारे क्या मिले, माइक्रोस्पोर्स देखने को मिले बिल्कुल से, ठीक है। अब मुझे ये चार माइक्रोस्पोर देखने को मिल गए, इसको ऊपर भेजते हैं, देखने को मिल गए ना। अब इसके बाद क्या हुआ, इस हर एक माइक्रोस्पोर में डेवलपमेंट हुआ, एसिमेट्रिक डिवीजन हुआ, एक बड़ा सेल बना और एक छोटा सेल बना। और इसके बाद क्या हुआ कि मेरे पास यहां पर आ गए दो न्यूक्लियाई। बात समझ में आ रही है क्या? बात समझ में आई सबको? तो ये डेवलपमेंट का ट्रेंड चला, यानी कि यहां तक पहुंचने के लिए तुमने दो बार माइटोसिस करवा दी और दो बार माइटोसिस के बाद what do you get? You get this cell, the genera-, the vegetative cell, and this cell the generative cell with two sperm nuclei. क्या यहां तक सबको क्लियर है? एक बार चैट सेक्शन में ढंग से बता दो, ठीक है। क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। तो हमें ये स्ट्रक्चर देखने को मिला, हम भाई बहुत खुश। अब इस स्ट्रक्चर में कुछ और मॉडिफिकेशन है, कुछ और डेवलपमेंट है, जरा हम उसको देखते हैं, समझते हैं और जानने, सीखने, परखने, समझने की कोशिश करते हैं। ये कुछ यूं दिखेगा, देख रहे हो कितना सुंदर गोला बनाया मैंने, मैंने खुद बनाया बिना किसी टूल के, ठीक है। हाँ, आप तुम देखो खुद ही का, अब क्या बोले तुम लोग मेरा ड्राइंग को खराब बोलते हो, तो कौन बोलेगा मेरा ड्राइंग को अच्छा, मैं खुद, ठीक है। अब ध्यान से देखेंगे, मेरे पास यहां पर दूसरा वाला सेल है, इसके अंदर मेरे पास आया दो न्यूक्लियाई, ठीक है, और यहां पर आया मेरे पास एक न्यूक्लियाई। इसके ऊपर लगता हुआ हम एक स्ट्रक्चर और लगा देते हैं खुशी खुशी, ठीक है। और उसके बाद सबसे ऊपर हम लोग एक खतरनाक सा फाइनल टच देने के लिए एक और स्ट्रक्चर अटैच कर देते हैं। ध्यान से देखना कुछ इस प्रकार से। बात समझ में आ रही है क्या? अब ये जो तुम्हारे सामने स्ट्रक्चर है इसको हम लोग प्यार से कहते हैं क्या, पॉलन ग्रेन के नाम से जानते हैं। Try to understand, if you look at the structure of pollen grain, you have to understand very very nicely कि ये मेरे पास जो सबसे बाहर का स्ट्रक्चर है एक number, this is called as exine. Exine क्या होता है? बहुत ही खतरनाक टफ कोट होता है जो केमिकली डिग्रेड नहीं होता।
जो पॉलन को प्रोटेक्ट करके रखता है, जो पॉलन ग्रेन को संभाल के रखता है किसी एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन अटैक से। देखो मैकेनिज्म है, देखो डार्विन बाबा, हमारे तुम्हारे सबके प्यारे डार्विन बाबा एक बात कह गए हैं, the fittest individual shall remain and reproduce. He always talked about one thing called as reproductive fitness. अगर रिप्रोडक्टिव फिटनेस नहीं होगी, अपना प्रोजेनी ही ऑर्गेनिज्म नहीं छोड़ पा रहा है, तो आबादी कैसे बढ़ाएगा, डोमिनेट कैसे करेगा और अल्टीमेट स्पीशीज जैसा कैसे निकल के आएगा। बात समझ में आ रही है क्या? तो प्रोटेक्ट करना है यहां पर मेल गमीट को, ऊपर लगा एक्साइन, ठीक है। इस exine is made up of something called as sporopollenin, याद रखेंगे इस चीज को। उसके अंदर मेरे पास फिर भाग गया ये, बहुत दिक्कत है, खुद ही भाग जा रहा है, ठीक है। जूम आउट करेंगे और इसको फिर एडजस्ट करेंगे। हाँ, अब ध्यान से देखेंगे, मेरे पास ये जो दूसरा स्ट्रक्चर अंदर की तरफ तुम्हें दिख रहा है, ठीक है, ध्यान से ऑब्जर्व करना, एक मिनट रुको। हाँ, जो दूसरा स्ट्रक्चर तुम्हें दिख रहा है दो, दो नंबर, उसको मैं कहता हूं इंटाइन, ठीक है। क्या मैं मेंशन करता हूं कि मेरे पास सबसे बाहर की तरफ लगा हुआ है एक्साइन स्पोरोपोलेनिन का, दो नंबर लगा हुआ है मेरे पास इंटाइन, पेक्टोसेलुलोज हम मेंशन यहां पर कर रहे होते हैं बिल्कुल से, ठीक है। उसके बाद अंदर ये बड़ा वाला सेल है, नंबर थ्री मैंने लिखा, that is your vegetative cell और दी ट्यूब सेल, और मेरे पास ये छोटा वाला सेल है, चार नंबर मैंने लिखा, that is your generative cell हम मेंशन करते हैं। इसके अंदर ये जो दो न्यूक्लियाई हमें ऑब्जर्व हो रहे हैं, इनको हम लोग कहते हैं स्पर्म न्यूक्लियाई, और प्यार से हम लोग कहते हैं मेल गमीट के नाम से जानते हैं, दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। Now if you try to observe this particular diagram, ठीक है, बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करना, ठीक है। I can now say कि this very structure that you can see on your screen, that is called as a pollen grain, right? This pollen grain has two cells, a vegetative cell and a generative cell, right? The generative cell has two nuclei that are your male gametes, जिनको मैंने स्पर्म न्यूक्लियाई कहा। सारे के सारे हैप्लॉइड स्ट्रक्चर्स हैं, याद करके रखेंगे। तो I can call this whole structure as a structure that bears the male gamete. क्या मैं ऐसा कह सकता हूं क्या कि ये पर्टिकुलर स्ट्रक्चर ही वो स्ट्रक्चर है जो मेल गमीट को बियर करेगा, क्योंकि ये मेल गमीट को बियर करेगा। तो अब मेरे पास वही भारी भरकम शब्द निकल के आता है जिसको मैं कहता हूं गमीटोफाइट। बात समझ में आया क्या? अगर तुमसे कोई पूछे कि मैं पॉलन ग्रेन को मेल गमीटोफाइट क्यों कहता हूं, तो क्योंकि इस पॉलन ग्रेन के अंदर मेल गमीट प्रेजेंट है, तो मैंने इसको कहा क्या, मेल गमीटोफाइट के नाम से जाना। यहां तक क्लैरिटी है सबको? ये सब बेसिक टर्म्स है, कंसेप्ट मैपिंग करते चलो, ठीक है। अब इसके बाद देखो एक बहुत ही क्रिटिकल एनसीईआरटी माता की लाइन निकल के आती है हमारे सामने। मैं तुम्हें इस लाइन के दर्शन भी करवाना चाहूंगा कि माता की लाइन यहां निकल के आती है, ध्यान से देखना।
माता ने बोला है हमसे, ठीक है, माता यहाँ कहती है, एक लाइन आती है कि in over 60% of angiosperm pollen grain are shed at this two celled stage, the vegetative cell and the generative cell वाले स्टेज पर। कितने परसेंट में? 60% में। माता आगे कहती हैं कि in the remaining species the generative cell divides mitotically to give rise to two male gamete, जो मैंने ऑलरेडी तुम्हें बताया before pollen grains are shed. तो समझ में आई बात? तो मैं इसी को टू सेल्ड स्टेज और थ्री सेल्ड स्टेज की बात करता हूं। बहुत बार ये डेटा एग्जाम में डायरेक्टली आया हुआ है। बात समझ में आई क्या? इसमें एक दो पॉइंटर्स मैं और ऐड कर दूं कि जब तुम एक मैच्योर पॉलन ग्रेन को देखते हो तो ये बड़ा वाला जनरेटिव सेल है, इसके अंदर वेजिटेट सॉरी वेजिटेटिव सेल बड़ा वाला, छोटा वाला जनरेटिव सेल, सबके हैप्लॉइड न्यूक्लियाई मैंने बना दिए। इसके ऊपर मैंने बिल्कुल से लगा दिया क्या, एक्साइन की कोट की मैंने बात कही, ठीक है। अब देखो यार, एक्साइन की जो कोट होती है ना, ये टफ कवरेज टाइप है, ये फॉसिलेशन ऑफ पॉलन में काम आती है कि पॉलन एज अ फॉसिल। लेकिन यार अगर सारा का सारा पॉलन एज ए फॉसिल ही हो जाएगा बिल्कुल तो ठीक बात है, चलो प्रोटेक्ट कर लिया, एक अच्छी बात तो मैंने सीखी। लेकिन मेल गमीट अंदर है, बेचारा पॉलन ग्रेन इतना मेहनत से तैयार हो रहा है, फाइनल टचअप वचअप कर रहा है कि भाई फीमेल से मिलने का मौका मिलेगा, तैयार तो होना पड़ेगा, बात समझ रहे हो क्या। अब बेचारा तैयार हुआ, पता चला, अब बोला यस, अब मान लो यहां पर फीमेल है मुस्कान के साथ, ठीक है, यहां ध्यान से देखना, अब ये मेल गमीट यहां से निकलना चाहेगा, पता चला मदर नेचर ने इन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए पूरा बाहर बाहर एक जाइन लगा दिया। बेचारा मेल गमीट जाएगा कैसे फीमेल के पास? भाई इसका पर्पस ऑफ लाइफ ही यही था कि ये जाकर के फीमेल गमीट के साथ मिले, जाइगोट बने और आगे की कहानी चले। अब भाई ये तो मिल ही नहीं पाएगा ना ऐसे, तो इसके लिए याद रखना ये जो एक्साइन है, ये जो स्पोरोपोलिनिन की लेयर है, ये सब जगह कंटिन्यूअस नहीं होती, ये कुछ जगहों पर एब्सेंट होती है और जहां पर ये एब्सेंट होती है हम उसी जगह को कहते हैं जर्म पोर, जहां से पॉलन ट्यूब निकल करके जाएगी, जिसको हम अभी थोड़ी देर बाद बिल्कुल से पढ़ रहे होंगे। यहां तक चीजें सबको समझ में आ गई क्या? So this is something like ultra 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 critical with regard to this development that you must have to understand and remember, ठीक है। तो यहां तक हमने काफी सारी क्रिटिकल चीजों को देखा, समझा और सीखा। माता में जो डायग्राम आता है इसको देखने की कोशिश करो, बहुत सिंपल है, क्विक व्यू कराऊंगा कि हमारे पास यहां पर ये टेट्राड निकल करके आ रहा है। अगर तुम इसको ध्यान से नोटिस कर रहे हो तो this is your tetrad, this is the cell. यहां पर डिवीजन हुआ, एसिमेट्रिक स्पिंडल बना। उसके बाद देखो बड़ा वाला वेजिटेटिव सेल, छोटा वाला जनरेटिव सेल। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज को तुम नोटिस करना कि in a mature pollen grain, ठीक है, मैं यहां पर क्या मेंशन कर रहा हूं कि in a mature pollen grain the generative cell floats in the cytoplasm of the vegetative cell. This is something that you need to remember कि generative cell is floating in the cytoplasm of the vegetative cell, something that is ultra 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 critical. ठीक है, अब आगे बढ़ने से पहले जरा मेल स्ट्रक्चर्स को हम लोग समझते हैं और देखते हैं। ठीक है, ये हमारे पास मेल स्ट्रक्चर है, मैं ही ड्रॉ करता हूं, ये सब किताबी डायग्राम तो मुझे भी पता है तुम लोग मेरा डायग्राम देखने आते हो, ठीक है, पता नहीं पढ़ने आते हो कि नहीं, लेकिन हाँ ऐसा मुझे एक बच्चा उस दिन लिखा था कि सर आप ड्रॉ बहुत सुंदर करते हैं, आप बायो पढ़ाना बंद करके ड्राइंग क्लास शुरू करें, ठीक है, मतलब आप दोनों शुरू करें बड़ा अच्छा होगा, ऐसा कुछ लोग कहते हैं, मगर मैं ठीक है यार अभी बायो ही पढ़ते हैं, ठीक है। अब मेरे पास ये स्ट्रक्चर है, अगर मैं सेक्शनल व्यू की बात करता हूं तो, ठीक है। अब इसमें ऑब्जर्व करना, मैंने तुम्हें ऑलरेडी मेंशन किया, ये टेट्रास्पोरेंजिएट स्ट्रक्चर है, यहां पर मैंने चार माइक्रोस्पोरेंजियम बनाए। अब अंदर जो भी डेवलपमेंट चल रहा है इसको समझने की कोशिश करें, सारा डेवलपमेंट यहां चल रहा है, स्पोरोजिनस टिश्यू है, इसके अंदर सारा डेवलपमेंट चल रहा है, ठीक है। अब समझो यहां पर पॉलन ग्रेन बन रहे हैं, बन करके डेवलप हुए, डेवलप होने के बाद पॉलन ग्रेन को बाहर निकलना है, तो कैसे निकलते हैं, क्या होता है, जरा पूरा प्रोसेस को समझते हैं। But before I get there, one important point, very star mark वाला पॉइंट लिख रहा हूं, डबल स्टार पॉइंट लिख रहा हूं बिल्कुल से, ठीक है। डबल स्टार पॉइंट क्या है सुनो ध्यान से। मैं जब बात करता हूं वन पॉलन ग्रेन की, तो मेरे पास ये स्ट्रक्चर दिमाग में आता है, राइट। ये स्ट्रक्चर कैसे बना समझना, एक बार मियोसिस होती है तो एक मियोसिस से चार पॉलन ग्रेन बनता है, राइट। मेरे पास एक माइक्रोस्पोर टेट्राड के सेल से मेरे को जब इसमें दो बार माइटोटिक डिवीजन होता है तब जाके ये स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। यानी कि to get one pollen grain तुम्हें वन बाई फोर मियोसिस, मियोसिस चाहिए और तुम्हें दो माइटोसिस चाहिए, इसको दिमाग में रखना। इजी भाषा में अगर मैं तुमसे ये पूछता हूं क्वेश्चन कि how many meiotic and mitotic divisions do you need for formation of let us say 16 pollen grains. So now you know very well, मैं एक बार बता दे रहा हूं, पॉज करके एक बार सोच लो, अपना आंसर दिमाग में ले आओ। अब मैं समझा रहा हूं बिकॉज वन शॉट लेक्चर है, नहीं तो मैं आराम से रुकता कि चलो करो, फिर मैं भी स्क्रीन से गायब हो जाता, थोड़ा आराम से कहता सुस्ता लेता, उसके बाद मैं लौट के आता, मगर इतना समय नहीं लगेगा यार। 16 पॉलन ग्रेन बनाना है तुमको यार, अपने को पता है कि एक बार मियोटिक डिवीजन होता है, 4 पॉलन ग्रेन मिलता है। इसका मतलब क्या हुआ कि 16 पॉलन ग्रेन बनाने के लिए मैं इसको डिवाइड बाय 4 करूंगा, 4 मियोसिस की बात करूंगा। एक पॉलन ग्रेन बनने के लिए दो बार माइटोटिक डिवीजन लगता है, दो बार माइटोटिक डिवीजन बिल्कुल से अगर हमें चाहिए तो 16 टू जा 32 माइटोटिक डिवीजन की बात कर रहा हूं। क्या यह बात सबको समझ में आई क्या?
पैटर्न से समझ में आए कि अगर मैं 16 पॉलन ग्रेन बनाने की बात करूं तो नंबर ऑफ माइटोसिस और नंबर ऑफ मियोसिस हम कैसे आखिरकार कैलकुलेट कर रहे होंगे। ये चीज तुम्हारे दिमाग में बैठी होनी चाहिए, चिपकी होनी चाहिए। बढ़ेंगे अब हम लोग पिछले कॉन्सेप्ट की तरफ। तो मैं तुम्हें बताने की कोशिश कर रहा था इस स्ट्रक्चर को। अब इस स्ट्रक्चर को देखोगे तो इसमें एक्चुअली लेयर होते हैं। सबसे ऊपर की लेयर को हम लोग कहते हैं एपिडर्मिस। एपिडर्मिस के बाद होता है एंडोथीशियम, इसके बाद होता है मिडिल लेयर और इसके बाद होता है बिल्कुल से तपेटम। ठीक है, तो एपिडर्मिस, एंडोथीशियम, मिडिल लेयर और तपेटम की बात करते हैं। एक थोड़ा बेसिक एक कॉन्सेप्ट है, आउट ऑफ एनसीईआरटी है, मगर बहुत ध्यान से रखें। Sir why this anther can not be divided in X axis? बेटा सेल्यूकस निकेटर, फिर से मैं तुम्हें कह रहा हूं कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। एक्स एक्सिस में तुम्हारा सवाल देखो, तुम्हारा सवाल का सिर है, पैर है, पता नहीं क्या है। ठीक है, थोड़ा समझो इस बात को ध्यान से। आगे बढ़, थोड़ा ऐसे जंप करो। ठीक है, सेल्यूकस निकेटर जंप करने से तुम्हारे पटेला पे प्रेशर पड़ेगा और उसके बाद बात समझ में आ रही है तुम्हें। खैर अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और एक और चीज को समझते हैं। देखो ये तो मैंने लेयर्स बताए, एक आउट ऑफ एनसीईआरटी कॉन्सेप्ट है मगर बहुत काम की चीज है, ध्यान से सुनना इस चीज को। ठीक है, इररिलेवेंट चीजें ना भरा करो ना चैट में, क्या करते रहते हो तुम लोग, पढ़ाई पे ध्यान दो बिल्कुल से। ठीक है, चलो लेट्स गेट बैक here. हाँ, हमारे पास यहां पर कुछ खास प्रकार के सेल्स होते हैं जिनको हम लोग कहते हैं आर्कीस्पोरियल सेल्स की हम लोग बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? आर्कीस्पोरियल सेल्स की बात करते हैं। ठीक है, ये आर्कीस्पोरियल सेल हमारे पास एक्चुअली दो, आर्की मतलब पुराना सेल है। ठीक है, तो ये आर्कीस्पोरियल सेल जो है हमारे पास यहां पर बहुत ध्यान से सुनना और समझना कि यह दो टाइप के मैं आगे मेंशन करता हूं। एक को मैं मेंशन करता हूं प्राइमरी पराइटल सेल की मैं बात करता हूं। ठीक है, क्या कह रहे, हंस क्यों रहे हो तुम लोग चैट में? हे भगवान, मैं पहले, तुम लोग अपने आप में जोक इमेजिन मत करो। ठीक है, मैं कूदने के लिए इसलिए बोला because it is good for health. ठीक है, है ना, खुद ही मैं जोक इमेजिन करके हंस रहे हो। वापस आओ, प्राइमरी पराइटल सेल होते हैं और मेरे पास होते हैं प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल। ये मैं ओरिजिन पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूं, इस पे सवाल आते हैं। ठीक है, अब ये जो मेरे पास प्राइमरी पराइटल सेल हैं, ध्यान से सुनना और समझना, ये आगे जाकर के तीनों लेयर बनाते हैं। तीनों में कौन? एंडोथीशियम, फिर मैं बात करता हूं मिडिल लेयर की, फिर मैं बात करता हूं बिल्कुल से टपेटम की। और प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल आगे जाकर के क्या बनाता है? पॉलन ग्रेन बनाने का बिल्कुल से काम कर रहा होता है। ठीक है, अब जरा मैं एक एक लेयर के बारे में तुम्हें विस्तार से एक बार चर्चा करवा दूं, एक एक लेयर को एक बार देखो, माता का डायग्राम भी मैं तुम्हें कुछ ही पल में दिखाऊंगा। ठीक है, सबसे पहले हम जरा इन लेयर्स को समझते हैं, सुनते हैं और देखते हैं। ठीक है, हमारे पास ध्यान से सुनना, सबसे पहला पॉइंट है, ये जो पॉइंट्स है इन्हीं को डिस्कस कराऊंगा, इसी तुम्हारे काम के सारे पॉइंट है, इतने से बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। पहला पॉइंट है तुम्हारे पास एंडोथीशियम।
एपिडर्मिस तो सबसे बाहर की लेयर है। अगर मैं एंडोथीशियम की बात करूंगा तो दो लेयर है, एक मेरे पास इनर लेयर है, आउटर लेयर है, यहां पर एक थिन है, और दूसरा मेरे पास अल्फा सेलुलोज फाइबर कोटिंग है। बहुत ज्यादा क्रिटिकल पॉइंट है, दिमाग में रखें, ठीक है। तो एक थिन लेयर है और एक अल्फा सेलुलोज फाइबर कोटिंग की मैं यहां पर बात कर रहा हूं। दूसरा पॉइंट क्या है, एंडोथीशियम के बाद आता है मिडिल लेयर। ये मिडिल लेयर है इफर्मल। इफर्मल का मतलब होता है शॉर्ट लिव्ड, दिमाग में रखेंगे तो ये इफर्मल लेयर है जिसको मैं शॉर्ट लिव्ड कह रहा हूं। सबसे अंदर की तरफ आता है टपेटम। अगर मैं स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करूं, इस प्रकार से मैं बना रहा था, ठीक है, तो यहां पर लेयर बाय लेयर ये सबसे अंदर मेरे पास ये स्ट्रक्चर आ रखा है। यहां पर मैं लेयर बाय लेयर मेंशन कर रहा हूं। देखो एपिडर्मिस हुआ, एंडोथीशियम हुआ, मिडिल लेयर हुआ, और ये अंदर की तरफ जो स्ट्रक्चर है ये टपेटम हुआ। टपेटम पे बहुत सवाल आए हैं। टपेटम के बारे में सबसे पहला पॉइंट ये है कि यार टपेटम तुम्हारे पास न्यूट्रिशन के साथ कंसर्न्ड है, सबसे पहला सबसे क्रिटिकल इंपॉर्टेंट नरिशमेंट है, न्यूट्रिशन कह लो। दूसरा यहां प्रोयूबिस्क बॉडीज की बात आती है। टपेटम जब डीजनरेट हो रहा होता है, प्रोयूबिस्क बॉडी आते हैं, प्रोयूबिस्क बॉडी से यूबिस्क बॉडी बनता है। यह यूबिस्क बॉडी आगे स्पोरोपोलिनिन बनाने में मददगार होता है। तो अगर मैं ये क्वेश्चन आया हुआ है बिल्कुल से याद रखना। तो अगर मैं टपेटम की बात करूंगा तो टपेटम स्पोरोपोलिनिन बनाने के लिए एक इंपॉर्टेंट रोल प्लेयर है। प्रोयूबिस्क बॉडीज के साथ हम लोग लिंकअप करके चलते हैं। ये जो प्रोयूबिस्क बॉडी, यूबिस्क बॉडीज हैं, these are directly related with carotenoids. तो कैरोटिनॉइड बेस्ड कंपोनेंट है। उसके साथ साथ ये टपेटम एंजाइम बनाता है, हार्मोन के साथ भी लिंकअप करते हैं। टपेटम बनाता है कैलेज। कैलेज क्या करता है, याद करने की कोशिश करो। जब मैं तुम्हें डेवलपमेंट समझा रहा था तो मैंने तुमसे कुछ यूं कहा था कि मेरे पास जो माइक्रोस्पोर मदर सेल है इसने डिवाइड किया और मुझे यहां पर मिला टेट्राड। मैंने यहां पर तुमसे कहा था कि इसके ऊपर एक लेयर सी प्रेजेंट होती है जिसको मैं कहता हूं कैलोज की लेयर। ये कैलोज की लेयर को उड़ाने का काम कौन कर रहा होगा? बिल्कुल से यहां पर ये जो कैलेज आ रहा है टपेटम से, इस लेयर की मैं बात करूंगा। इसको दिमाग में डाल के बिठा के चिपका के रखें, ये टपेटम की बात होती है। अब ध्यान से सुनना, बड़ा सवाल ये निकल करके आता है कि this is the basic structure that you can see. I have these structures जिसमें मेरे पास देखोगे तो ये मेरे पास एक दिख नहीं रहा होगा ये कलर तुमको, शायद ये दिख जाए या ये दिख जाए। तो मेरे पास एक ये स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर है, these are the microsporangium, ठीक है। अब यहां पर क्या हुआ, डेवलपमेंट हुआ। मान लेते हैं यहां पर अब पॉलन ग्रेन बन चुके हैं, खूब सारे पॉलन ग्रेन बन चुके हैं। अब पॉलन ग्रेन को आजाद परिंदे तू उड़ जा, ये गाना बजा के आजाद करना पड़ेगा। अब पॉलन ग्रेन को अगर मुझे यहां से आजाद करना है तो मुझे इसको तोड़ना पड़ेगा। बात समझ रहे हो क्या?
यानी कि अब कॉन्सेप्ट निकल करके आता है किस चीज का, डिहाइसेंस ऑफ एंथर का, कि एंथर टूट कैसे जाता है। स्टेप बाय स्टेप समझो, बेसिक से कंसेप्ट हैं, बेसिक सा प्रिंसिपल है, ध्यान से देखना। अगर तुम नोटिस करो तो ये मेरे पास यंगर सेगमेंट ऑफ एंथर है और मेरे पास ये जो दूसरा सेगमेंट तुम नोटिस कर पा रहे हो यहां पर, ये ओल्डर सेगमेंट है। The fundamental difference that you can notice here is that this is your one particular structure, this is another structure, these two layers fuse. बात समझ रहे हो क्या? तुम यहां देखो ये एक सिंगल सा थीका बन चुका है। तो यहां आता है एक बहुत, अगर मैं पेपर बनाऊं तो मैं तो डालूं ऐसे बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। अब ध्यान से देखो मेरे पास सिचुएशन क्या है। मेरे पास अभी इनिशियली ये स्ट्रक्चर है, यहां पर मेरे पास ये है, यहां पर ये है, यहां पर ये है, यहां पर ये है, ये नॉर्मल सिनेरियो है मेरे पास, ठीक है। मैं जरा जूम आउट करता हूं और इसको जरा उधर भेजता हूं, ठीक है। ये मेरे पास नॉर्मल सिनेरियो है, ध्यान से देखना। अब मेरे पास क्या हुआ, जब मैं डिहाइसेंस की बात करूंगा तो इसी डिहाइसेंस के केस में ये वाला जो थीका है और ये वाला थीका, ये थीका, ये theca, these get fused together. Do you get my point till here? Ultra critical point कि जब यहां पर अंदर पॉलन ग्रेन्स तैयार हो चुके हैं, ध्यान से समझना, ये जाकर के फ्यूज कर जाते हैं। बहुत क्रिटिकल पॉइंट है। तो यहां क्वेश्चन क्या निकल के आ सकता है, इसको समझना कि मेरे पास ये जो स्ट्रक्चर ऑफ एंथर है ये बाईलोब्ड है, एक स्ट्रक्चर लाइन खींचो, एक ये लोब आ गया और एक ये वाला लोब आ गया, तो मेरे पास ये बाईलोब्ड स्ट्रक्चर और हर एक लोब के अंदर दो थीका है। बात समझ में आ रही है? अब ध्यान से समझना, अगर मैं इस वाले स्ट्रक्चर की बात करता हूं तो है तो ये भी बाईलोब्ड, लेकिन इसका हर जो पर्टिकुलर लोब है उसमें अब सिर्फ और सिर्फ एक थीका है, क्योंकि now both these theca fuse together. ये निकलता है एक बहुत बढ़िया सवाल। बच्चे भयानक गलतियां करके आते हैं। कुछ बच्चे बोलेंगे, उस दिन मैं कल क्लास लिया था, एक बच्चा कमेंट किया, सर आप एनसीईआरटी से क्यों नहीं पढ़ाते? अब ये तुम्हें एनसीईआरटी में सीधा नहीं मिलेगा, मैं तुम्हें एनसीईआरटी माता के चरणों में अगर तुम समर्पित हो जाओगे ना, तुम्हें देखने को मिलेगा क्या क्या कि तुम एकदम है कहते बहुत चक्के रह जाओगे। तुम देखो माता हमसे डायग्राम में बताती हैं, यहां देखो एनसीईआरटी का डायग्राम है, ये देखो जरा मैं जूम इन कर देता हूं। Can you see here the theca getting fused, दिखाई दे रहा है? अब माता हर चीज तुम्हें क्यों लिख के बताएंगी? माता तुम्हें सेल्फ रिलायंट बनाना चाहती है। Now this is one lobe, this is another lobe. In each lobe now there is one single big chamber, one single big chamber. Do you get the point now? तो ये माता का ही स्टेटमेंट है, लेकिन माता के टेक्स्ट में नहीं दिया गया है, माता के डायग्राम में दिया गया है। इसको दिमाग में डाल के चिपका करके बिठा करके रख लेंगे। अब सवाल आता है सर ये डिहाइसेंस हुआ कैसे, ये पर्टिकुलर एंथर का सेगमेंट जो है टूटा कैसे? इसका जवाब तलाशते हैं हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ के कि डिहाइसेंस के स्टेप्स क्या होते हैं। तो ये स्टेप बाय स्टेप मैंने ऑलरेडी तुम्हारे लिए स्लाइड्स में ऐड कर दिया क्योंकि फैक्चुअल कंटेंट था, तुम यहां वहां ना भटको इसके लिए, ठीक है।
पहला पॉइंट, मिडिल लेयर गायब हुआ। जो तुम्हारे पास एपिडर्मिस है, एंडोथीशियम है, मिडिल लेयर टपेटम है, सबसे पहले क्या हुआ, मिडिल लेयर गायब हुआ। फिर दोनों के दोनों थीका जो है फ्यूज कर गए, ईच लोब में दो थीका थे, दोनों थीका जो है फ्यूज कर गए बिल्कुल। फिर क्या हुआ, external wall loses water and try to contract. समझना इस बात को कि मान लेते मेरे पास एंडोथीशियम डबल वॉल था ना, एक बाहर का वॉल था, एक अंदर का वॉल था। अंदर का जो वॉल लेयर था वो, अ, अल्फा सेलुलोज फाइबर कोटिंग की मैं बात कर रहा था, राइट। बाहर का वॉल पानी लूज करता है। अब कोई भी चीज अगर पानी लेगा तो फूलेगा और पानी लूज करेगा तो पिचकेगा। तो समझना ऐसे कि मेरे पास ये अल्फा सेलुलोज फाइबर कोट है, ये वाली पेन, और ये मेरे पास बाहर का लेयर है। अब ये पानी लूज कर रहा है तो ये इसे श्रिंक करने की कोशिश कर रहा है। जब ये श्रिंक करने की कोशिश कर रहा है तो इस पर प्रेशर पड़ रहा है, बात को समझना। तो क्या हुआ, external wall loses water and try to contract, but अंदर का लेयर तो फाइब्रस है, अल्फा सेलुलोज फाइबर थिकनिंग की हम बात करते तो क्या हुआ, कोई कॉन्ट्रैक्शन नहीं हुआ, तो वो कनकेव इनकर्व हो गया। यानी कि अगर तुम स्ट्रक्चर देखोगे तो पहले ऐसा स्ट्रक्चर बैठा हुआ है, ये स्ट्रक्चर का क्या हुआ, ये ऐसे ही टूट गया। ध्यान से अगर तुम इसको नोटिस करोगे तो ये ऐसे ही जाकर के ऐसे टूट गया। You can see it is concave inward, तुम ऑब्जर्व कर सकते हो। यहां से फिर पॉलन आजाद हो गए। Do you get my point till here? This is like ultra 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 critical. एक पुलिंग फोर्स आया और उसी को हम डिहाइसेंस कहते हैं। आने वाला सवाल, किस लेयर का सबसे क्रिटिकल रोल होता है प्रोसेस ऑफ डिहाइसेंस में? तो अगर मैं सबसे क्रिटिकल रोल की बात करता हूं इस प्रोसेस ऑफ डिहाइसेंस में, तो सबसे क्रिटिकल, सबसे इंपॉर्टेंट रोल निकल के आता है एंडोथीशियम का। लेकिन अगर सवाल में हो कि which of the following are an important role player when I am talking about dehiscence of anther, तो इस केस में मेरे पास सारे लेयर है, एपिडर्मिस है, एंडोथीशियम है, मिडिल लेयर है, तुम सबको इंक्लूड कर लो, सारे के सारे इंपॉर्टेंट रोल प्लेयर्स होंगे। और कुछ इस प्रकार पॉलन ग्रेन हुआ आजाद। यहां तक क्लियर है सबको? तो अभी तक हमने मेल साइड का पूरा स्ट्रक्चर देखा। अब मेरे पास आ चुका है पॉलन ग्रेन, ठीक है। अब ध्यान से समझना, इस पॉलन ग्रेन को मैंने कहा क्या, गमीटोफाइट के नाम से जाना, ठीक है। अब ये जो गमीटोफाइट है, ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है, इसको फीमेल से मिलना है। बात समझ में आ रही है क्या? So now this gametophyte must go and meet the female. दुख की बात यह है, ध्यान से समझेंगे, है ना। स्टोमियम, स्टोमियम, हाँ ये तुम्हारा अच्छा सवाल है, I will show you stomium जिसका ये डाउट आ रहा है। डायग्राम में दिखा देता हूं ना और क्लियर हो जाएगा। हे डायग्राम खुल जा तू, ये है स्टोमिया। देखो शब्द का मत, तुम लोग टर्म को मत याद करो, तुम लोग ना देखो, अगर ये हमारी, अगर ये हिंदी में होता, तमिल में होता, तेलुगु में होता, तुम्हारी भाषा में होता, अपने किसी इंडियन लैंग्वेज में होता, मान ले बहुत आसानी होती। फॉरेन लैंग्वेज है स्टोमियम, स्टोमिया का मतलब होता है माउथ। प्रोटोस्टोमिएट सुने हो, पहले मुंह बना वो प्रोटोस्टोमिएट, ड्यूटेरोस्टोमिएट बाद में स्टोमिया माउथ, स्टोमिया का मतलब माउथ। तो ये स्टोमियम है, ये माउथ लाइक ओपनिंग, इसलिए इसके लिए शब्द यूज कर रहे हैं क्या, स्टोमियम की बात करें। यहां तक क्लियर है क्या? चलो बहुत ही बढ़िया।
अब जरा आगे निकल के चलेंगे। अब मैं तुम्हें यह बता रहा था कि अब हमारे पास पॉलन ग्रेन बन चुका है, गमीटोफाइट बन चुका है। अब ये मेल गमीट होता तो भाई अलग कहानी थी, सॉरी ये ह्यूमन गमीट होता तो भाई अलग कहानी, लेकिन ये बेचारे के पास हाथ पांव तो है नहीं, अब इसे फीमेल से मिलना है। तो पेड़ पौधों में सहारा किसका लिया जाए, ये बड़ा सवाल निकल के आता है। जब मैं कहता हूं पेड़ पौधों में सहारा किसका लिया जाए तो एक्चुअली सवाल ये आता है सहारा क्यों लिया जाए, कहां जाना है। तो इस पॉलन ग्रेन को कहां जाना है, फीमेल तक निकल करके जाना है, राइट। अब सवाल आता है फीमेल तक कैसे जाएगा, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं। So the process that comes into picture here is what you call as pollination. क्या शब्द का इस्तेमाल करते हैं? पॉलिनेशन की बात करते हैं। तो बेसिकली करना कुछ नहीं है, बचपन से पढ़ते आए कि व्हाट इज पॉलिनेशन, कि sir if this is an anther, this is the filament, ठीक है, और this is the stigma, this is the style, this is the ovary. बिल्कुल से बात को समझने की कोशिश करना। तो यहां से निकला बिल्कुल से एक ठो पॉलन ग्रेन, उड़ते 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 उड़ चला मैं उड़ चला, ऐसे ऐसे साइनोसोइडल पैटर्न में उड़ते उड़ते पहुंचा स्टिग्मा के ऊपर। दैट इज पॉलिनेशन, यानी कि transfer of pollen grain from anther to the stigma is what you call as क्या, पॉलिनेशन की हम लोग बात कर रहे हैं। अब सवाल आता है ये पॉलिनेशन किस किस प्रकार से हो सकता है। तो अब थोड़ा मुझे समय देना क्योंकि मैं अब एक क्लासिकल डायग्राम बनाने जा रहा हूं। तुम लोग भी अपना अलग-अलग कलर का पेन निकालो और ये डायग्राम चाहो तो मेरे साथ ड्रॉ करो। यहां हम लोग बना रहे हैं घास, ऑब्जर्व करेंगे, this is complete artistic effect guys. तो ये हमने बना दी घास। इस घास पे उगाएंगे हम लोग एक पौधा सफेद रंग का। इस पौधे के आएंगे फूल, ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, बहुत ही खूबसूरत फूल देखने की कोशिश है। ऐसा डायग्राम तुम लोगों ने बचपन में बनाया होगा क्योंकि अब तुम्हारे अंदर शायद आर्ट नहीं है, तुम लोग खाली पढ़ाई करते हो अब बैठ के, ठीक है। दो फूल खिले हैं और फूल के साथ पत्ती भी जरूरी है, तो हमने लगा दिया एक पत्ती, ठीक है। इसके बाजू में मैंने एक और पौधा उगाया और इस पौधे में भी मैंने एक फूल उगाया। ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे, हम अपने कंटेंट के ऊपर फोकस करेंगे, ठीक है। और यहां पर भी आ गई है बिल्कुल से पत्ती। ये खूबसूरत डायग्राम तुम अपने सामने यहां पर देख पा रहे हो बिल्कुल से, है ना। All credits to obviously me. अब मेरे पास यहां पर पॉलिनेशन पैटर्न्स क्या-क्या हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करना। मेरे पास क्या हो सकता है कि पॉलन ग्रेन यहीं से निकले और यहीं चला आए। मैकेनिज्म वन ऑफ पॉलिनेशन। मेरे पास यहां पर पर्टिकुलर ऐसा हो सकता है, ध्यान से समझने की कोशिश करना, कि पॉलन ग्रेन यहां से निकले और यहां चला आए। This is mechanism two of pollination.
मेरे पास ऐसा भी हो सकता है पॉलन ग्रेन यहाँ से निकले और यहाँ चला आए। This is mechanism 3 of pollination. बात समझ में आ रही है क्या? तो मैं यहाँ पर तीन मैकेनिज्म्स ऑफ पॉलिनेशन की बात बिल्कुल से करता हूँ। क्या कह रहे हो, पत्ती में क्लोरोफिल नहीं है क्या? बहुत गहरा सवाल है। Being a biology educator, I have designed a genetically modified chlorophyll, ठीक है। This is no longer green in colour because white is the new green. This is कुछ भी बोल रहा हूँ मैं, प्लीज इग्नोर, ठीक है। हाँ, बाकी मैं रैंडम जस्टिफाई, कभी कभी क्या होता है तुमने देखा होगा ऐसे कभी कभी, है ना, हाँ मैं ऐसे कुछ बोल नहीं रहा हूँ, ऐसे तुमने देखा होगा कि कभी कभी बोर्ड पे कुछ गलत लिख दिया गया, ठीक है। अब जस्टिफाई तो करना है, बच्चे देख रहे हैं। अब मेरे साथ ऐसा नहीं, मैं बोल देता यार गलत लिख दिया, मैं ही भूल गया था, ठीक है। लेकिन हाँ ऐसे जस्टिफिकेशन करते ना स्कूल में, क्या करते थे मेरे स्कूल में ना, आ, क्या बोलते हैं ऐसे अपने केमिस्ट्री वाले सर एक थे, ठीक है, सर नहीं मैम थी, है ना, वो मैम ऐसे लिख जाती थी कभी कभी कुछ, है ना, गलत लिख गई, और उसके बाद उसको जो जस्टिफाई करने पीछे पड़े कि नहीं नहीं तुम्हें क्या पता, तुम मूर्ख हो, पता नहीं बहुत कुछ बोल जाती थी। खैर जाने दो, that is है ना नन ऑफ our business, ठीक है। Let's focus here on the topic कि मेरे पास तीन पैटर्न्स ऑफ पॉलिनेशन हैं। Focus here, pollination pattern number 1, अपनी स्क्रीन के ऊपर नजर बनाए रखना। पॉलिनेशन पैटर्न नंबर 1 में पौधा भी सेम है, फूल भी सेम है। ध्यान से समझना, पैटर्न नंबर 1 पौधा भी सेम फूल भी सेम की हम लोग बात कर रहे हैं। पैटर्न नंबर 2 पौधा सेम मगर फूल अलग अलग। पैटर्न नंबर 3 पौधा भी अलग फूल भी अलग। 3 पैटर्न्स ऑफ पॉलिनेशन। मैं लिखूँगा नहीं, मैं समझाऊँगा ये पूरा मात्र इसी डायग्राम से। पैटर्न नंबर 1 ऑफ पॉलिनेशन को हम कहते हैं ऑटोगैमी। क्या कहते हैं? ऑटोगैमी। गैमी शब्द का मतलब क्या होता है? शादी। तो खुद से शादी, that is क्या? ऑटोगैमी। तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं? ऑटोगैमी की बात करें। सेल्फ पॉलिनेशन का एक क्लासिक एग्जांपल तुम देख सकते हो। अब देखो, जब भी मैं पॉलिनेशन पैटर्न्स की बात करूँगा, ध्यान से समझना, इन पॉलिनेशन पैटर्न्स की हम जब भी, जब भी चर्चा करेंगे दो एस्पेक्ट देखेंगे। एक मेरे पास आएगा जेनेटिक बेसिस और एक मेरे पास आएगा पोजीशन बेसिस। समझ रहे हो बात को, है ना? अगर मैं जेनेटिकली देखने की कोशिश करूँ तो जो एक नंबर है वो सेल्फ पॉलिनेशन है। क्यों? क्योंकि यार इसका जीनोटाइप भी वही है तो अपने आप में ही चल रहा है। तो एक number genetically is self pollination. Very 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 critical, इसको समझना, ठीक है। सुनो थोड़ा आगे, जो मेरे पास दो नंबर पैटर्न है, अब तुम ध्यान से देखना, पोजीशन के एस्पेक्ट में पोजीशन तो बदली, लेकिन क्योंकि पौधा वही है तो दो number pollination genetic point of view से क्या है? सेल्फ पॉलिनेशन है। लेकिन दो number pollination position point of view से क्रॉस पॉलिनेशन है। यानी कि point number 1 genetically self pollination, ठीक है, और पॉइंट नंबर 1 इकोलॉजिकली या समझ लो पोजीशन के हिसाब से भी सेल्फ पॉलिनेशन।
Point number two, genetically it is self pollination and position के हिसाब से it is cross pollination. And pollination type three जो है वो जेनेटिकली भी क्रॉस पॉलिनेशन है और तुम्हारा पोजीशन के हिसाब से भी क्रॉस पॉलिनेशन है। यहां पर बहुत भारी मात्रा में सवाल निकल के आते रहे हैं और बिल्कुल से हमेशा से आते रहे, जान के रखें। एक नंबर को हम लोग कहते हैं ऑटोगैमी, ऑटोगैमी के नाम से जानते हैं। दो नंबर को लिख देता हूं यहां पर ऑटोगैमी। दूसरे वाले को कहते हैं, स्पेलिंग भूल गया, पागल हो, नहीं भूला, गीटोनोगैमी के नाम से जानते हैं, ठीक है। तीसरे वाले को हम लोग कहते हैं क्या, जेनोगैमी के नाम से जानते हैं। क्लैरिटी है सबको? तो हम यहां ऑटोगैमी की बात कर रहे हैं, गीटोनोगैमी की बात कर रहे हैं, जेनोगैमी की बात कर रहे हैं। एक बार फटाफट से सिर्फ फोकस here. मैंने क्या क्या बताया अभी? मैंने तुम्हें यह बताया कि मैंने यहां पर मेंशन किया ऑटोगैमी। ऑटोगैमी का मतलब पौधा भी वही फूल भी वही। मेरे पास आया गीटोनोगमी जिसमें पौधा भी वही मगर फूल अलग अलग। मेरे पास आया जेनोगमी। जेनोगमी का मतलब निकल करके ये आया कि जेनोगमी में पौधा भी अलग फूल भी अलग। ऑटोगमी पैटर्न ऑफ पॉलिनेशन को अगर तुम देखने की कोशिश करोगे तो अपने आप में शादी है, जेनेटिकली भी सेल्फ पॉलिनेशन है और पोजीशन के हिसाब से भी सेल्फ पॉलिनेशन है। अगर हम गीटोनोगमी की बात करेंगे तो पौधा वही है मगर फूल अलग अलग है। तो ये पैटर्न ऑफ पॉलिनेशन जेनेटिकली मेरे पास क्या क्या है, जेनेटिकली सेल्फ है और पोजीशन वाइज क्या है, क्रॉस है। और अगर मैं जेनोगमी की बात करता हूं तो दोनों ही सेंस में क्रॉस पॉलिनेशन है। क्या यहां तक चीजें हर एक बालक और बालिका को समझ में आई? अब सेल्फ और क्रॉस पॉलिनेशन की हम बात करते हैं तो कुछ और इंपॉर्टेंट डिस्कशंस होंगे, ठीक है। जब मैं सेल्फ और क्रॉस पॉलिनेशन की बात करता हूं तो मेरे पास यार देखो टर्मिनोलॉजीज को समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि टर्म्स ही लोगों को क्लियर नहीं रहती। तो जरा हम टर्म्स के ऊपर क्लैरिटी के लिए फोकस करते हैं तो मैं, मैं दिखाता हूं टर्म्स की क्लैरिटी। लेकिन वहां भी जाने से पहले एक सेकंड देना मुझे। हे स्लाइड कहाँ गायब हो गई हो तुम? ठीक है चलो इसी स्लाइड से मैं तुम्हें आगे लेके चलूंगा, ठीक है। तो अभी तक हमने तीन पैटर्न देखा, ऑटोगमी देखा, गीटोनोगमी देखा, जेनोगमी देखा, हमने सेल्फ पॉलिनेशन देखा, हमने क्रॉस पॉलिनेशन देखा। आप सुनो आगे ध्यान से। जब भी अपन पॉलिनेशन पैटर्न्स की बात करते हैं ना, ध्यान से देखो, हम यहां पर बात करेंगे पॉलिनेटिंग एजेंट्स की। पॉलिनेटिंग एजेंट्स दो प्रकार से होते हैं। मेरे पास एबायोटिक एजेंट होता है, मेरे पास बायोटिक एजेंट होता है। एबायोटिक मतलब क्या हुआ मेरे पास, नॉन लिविंग एजेंट की मैं बात कर रहा हूं, और बायोटिक एजेंट का मेरे पास क्या मतलब हुआ, लिविंग एजेंट की बात कर रहा हूं। अब देखो यार पॉलिनेशन में क्या है, ध्यान से समझना। हम यहां पर बात कर रहे हैं कि हम एंथर से पॉलन को उठा के फीमेल तक पहुंचाएं, ठीक है।
अब अगर अपने को ये ट्रांसफर करना है और हम चाहते हैं कि कोई और करके दे अपने लिए काम, कोई और तो ऐसे करके देगा नहीं, सबको अपना फायदा देखना होता है जीवन में, है ना, that is how life works, ठीक है। तो यहाँ पर भी बिल्कुल से अगर इस पर्टिकुलर पौधे को अपने आप को पॉलिनेट करवाना है किसी बायोटिक एजेंट से, यानी किसी लिविंग एजेंट से, तो उसे किसी न किसी तरीके से या तो उसको आकर्षित करके उसको फंसाओ या तो उसको जेन्युइनली कोई बेनिफिट दे करके उसको समझाओ, ठीक है। बात समझ में आ रही है क्या? जैसे सिंपल सी बात, अगर तुम्हें यूट्यूब स्पेस में तुम घूम रहे हो और तुम्हें मान लो आ, क्या बोलते हैं, अगर सिंपल सी बात, अगर तुमको मैं यहाँ पर ऐसे एज ए टूल बताऊं, ठीक है, ये मतलब ये एग्जाम्पल को समझना बड़ा गहरा एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर दो पैटर्न्स हो सकते हैं, ठीक है, कि तुम्हें यहाँ पर क्लास में बिठाने के लिए, एक तुम्हें मैं जेन्युइनली कोई बेनिफिट प्रोवाइड करूं क्लास में कि आ रहे हो तुम मेरे साथ डेढ़ दो घंटा बैठ रहे हो, तुम्हारे नंबर बढ़ रहे हैं, तुम सीख रहे हो, बिल्कुल ये जेन्युइन बेनिफिट हुआ। या तो मैं आकर्षित करूं, कैसे कर सकते हैं हम नीट क्रैक सिर्फ दो महीने में, बिना कुछ पढ़े मोटिवेशन लिए, ठीक है। तो वो दो महीने के लिए तुम्हें मैं बिठा दूं आकर्षित करके। तो अलग-अलग मैकेनिज्म ऐसे ही मदर नेचर में भी ओबे किया जाता है, जानने की कोशिश करना, समझने की कोशिश करना कि या तो बेनिफिट प्रोवाइड किया जाए या तो खुपाच खुपाच और खुपाच कर दिया जाए, ठीक है। अब ध्यान से समझना, ये बायोटिक पॉलिनेटर्स की बात है। एबायोटिक में क्या है, नॉन लिविंग, मेरे पास या हवा है या मेरे पास पानी है, तो हवा या पानी तुम किसी से भी पॉलिनेट करवा दो, मैं एबायोटिक पॉलिनेशन की बात करता हूं। अब यार हवा और पानी कहां किसी चीज के बीच पर्टिकुलरली डिफरेंशिएट कर रहे होते हैं, हवा में तो कुछ भी उड़ता चला जा रहा है, है ना, जैसा भी। बट देखो हवा से पॉलिनेट होने के लिए एक पॉलन की क्या कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए, ध्यान से सुनना। सबसे पहला पॉइंट, पॉलन को उड़ उड़ के फीमेल तक पहुंचना है। ध्यान से समझ, इसको विजुअलाइज करने की कोशिश करो कि मेरे पास यहां पर ये रहा मेल स्ट्रक्चर, ठीक है, और यहां पर कहीं पर बैठी है फीमेल, ध्यान से देखना। अब यहां से बेचारा पॉलन निकला है ना, अब ये पॉलन हवा से पॉलिनेट हो रहा है तो ये बहुत भारी होगा तो नहीं जा पाएगा आसानी से। तो सबसे पहला पॉइंट है कि ये पॉलन लाइट होना चाहिए, हल्का होना चाहिए। अब ये पॉलन मान लेते हैं अपने ऊपर ऐसे फेदर टाइप के डेवलप कर लिया तो आसानी से, अब ये उड़ता उड़ता पॉलन जा रहा है, ठीक है, समझो यहां फीमेल है, लेकिन हवा ऐसे उड़ी कि ये बेचारा यहां से होता हुआ ऐसे ऐसे इसकी ट्रेजेक्ट्री चली गई और फीमेल तक पहुंच नहीं पाया। बात तुम्हें समझ में आ रही है क्या? क्योंकि हवा से जा रहा है ना, इसे अपने को लैंड कर, हवा को क्या पता, हवा तो बह रही है, बहती हवा सा था वो, ठीक है, तो बहती बहती हवा में इस पॉलन ने भी उड़ते उड़ते गया बेचारा फीमेल तक, ऐसे बहुत पास से ऐसे बाईपास करके निकला। अब ये हो सकता है अगर मुझे यहां पर स्ट्राइकिंग प्रोबेबिलिटी बढ़ानी है तो क्या करना पड़ेगा कि अगर ये स्टिग्मा ऐसे लार्ज एंड फेदरी हो जाए, यानी कि विंड पॉलिनेटेड फ्लावर्स में जो स्टिग्मा है वो लार्ज हो, वो फेदरी हो, वो स्टिकीनेस शो करे, तो काम बिल्कुल से बन सकता है। बात तुम्हें समझ में आ रही है क्या? बिल्कुल से क्लैरिटी आ रही है कि नहीं मुझे बताओ बिल्कुल। तो ये चीज समझने की जरूरत है। तो यानी कि विंड पॉलिनेटेड फ्लावर्स के ये बेसिक कैरेक्टरिस्टिक की मैं बात यहां पर करता हूं। इसके बाद बात आती है पानी। अब देखो, अरे भाई ये क्या हो गया, हाँ सॉरी पेन लेना था मुझे। हाँ, पानी से अगर पॉलिनेशन की मैं बात करता हूं तो दो पैटर्न देखने को मिलते हैं। एक मुझे एपीहाइड्रोफिली देखने को मिलता है, एक मुझे हाइपोहाइड्रोफिली देखने को मिलता है। एपीहाइड्रोफिली की जब मैं बात करूंगा तो क्या होता है, कुछ नहीं कि मेरे पास यहां पर जो पौधा है वो निचले लेवल पर है, है ना, उसमें ऐसे निचले लेवल पे पौधा है, इसमें क्या फीमेल का फिर स्टिग्मा यहाँ तैरने शुरू करता है, पॉलन बहता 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 आता है, यहाँ चिपकता है और यहाँ पर बाकी का काम कर रहा होता है। जब ऊपर ऑन द सरफेस हो तो हम उसको एपीहाइड्रोफिली कहते हैं, और जब बिलो द सरफेस हो तो हम लोग उसको हाइपोहाइड्रोफिली के नाम से जानते हैं। क्या यहां तक बात समझ में आ गई क्या सबको? आई होप सो यहां तक सबको अल्टीमेटली क्लियर हो चीजें। और जिन भी लोगों ने वीडियो को नहीं किया है अभी तक लाइक कर दे वीडियो को लाइक, नहीं तो पाप पड़ेगा, सीधा सा बात बता रहा हूं, ठीक है। तो लाइक कर दो जाकर के शांति से। माता की कुछ जरूरी लाइनें हैं, माता की लाइनों को हमें बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। ये लाइन में मार्क इसलिए करवा रहे, बहुत क्वेश्चन देता है, बहुत मतलब बहुत। माता हमसे कहती हैं वालिसनेरिया और हाइड्रिला के बारे में। सबसे पहला पॉइंट, हाइड्रिला को माता कहती हैं फ्रेश वाटर, ठीक है, एंड मराइन सीग्रास की बात करती हैं जैसे कि जोस्टेरा। तो पहला क्वेश्चन निकल गया यहां से कि यहां पर मेरे पास फ्रेश वाटर वेराइटी कौन सा और मेरे पास मराइन वेराइटी कौन सा, ये दो सवाल मेरे पास डायरेक्टली निकल के आए। फिर क्या कहते हैं कि अगर देखो इसका बहुत बड़ा ट्रिक क्वेश्चन इसमें निकल करके आता है, ध्यान से समझने की कोशिश करना। सवाल ये निकल के आता है कि जैसे पूछ लेगा, एक क्वेश्चन आता है यहां पर, रुको कहां गया लाइन, हाँ, water hyacinth and water lily are pollinated by, चार टू ऑप्शन, वाटर, इंसेक्ट, है ना, एयर की मल्टीपल करेक्ट। तो बच्चे बोलते हैं अच्छा सर वाटर लिली, इसमें क्या होता है, जैसे मॉक टेस्ट बच्चे मान लो दे रहे हैं, बहुत नॉर्मल मासूम बच्चे जिन्हें अभी अभी पढ़ाई करी है अलग तरीके से, उनने देखा वाटर ह्यासिंथ वाटर लिली, अब मार्क करके आ रहे हैं क्या वाटर लगा दिए, फिर एनालिसिस हुई, बच्चे बोले ओ सर सिली मिस्टेक हो गया, ऐसे करते ना रिएक्ट, बहुत ऐसे वियर्ड वियर्ड शक्लें बना के रिएक्ट करते हैं। अब सिचुएशन क्या है, लाइन है एनसीईआरटी की, कोई क्यों गलत करेगा इसको यार, अगर तुम पढ़ ही नहीं रहे हो अच्छे से तो गलत करोगे। तो बेसिक सा पॉइंट है कि वाटर ह्यासिंथ हुआ, वाटर लिली हुआ, यहां पर ध्यान से समझना, हमें इंसेक्ट या विंड से होता हुआ पॉलिनेशन देखने को मिलता है। इसको दिमाग में डाल के चिपका करके बिठा करके रखेंगे।
वालिसनेरिया में एपीहाइड्रोफिली है, यानी कि तुम्हारा स्टिग्मा ऊपर आ रहा है, वहां पॉलन तैरता तैरता पहुंच रहा है, हम एपीहाइड्रोफिली की बात कर रहे हैं, ठीक है। और जोस्टेरा में हाइपोहाइड्रोफिली। तो ये पैराग्राफ एक बार तुम्हें गो थ्रू करना है, ये तुम्हारी आज की जिम्मेदारी है। Ultra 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 critical paragraph, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब थोड़ा सा हम लोग और एक दो एस्पेक्ट को देखते हैं। ये सब मैंने पैराग्राफ्स ऐड कर दिए जो तुम्हारे लिए क्रिटिकल हो सकते हैं, ठीक है। तो हमने एबायोटिक एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन देखे, तुम्हारे लिए छोटा सा काम भी है। इन्हीं पैराग्राफ में तुम्हें मिलेगा कि म्यूसिलेजिनस कोटिंग होती है, रिबन लाइक होते हैं, उन लाइनों को एक बार गो थ्रू कर लेना अच्छे से, ठीक है। अब जो दूसरा डिस्कशन आता है कि मेरे पास और भी एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन हैं, जैसे कि हम बात करते हैं बायोटिक एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन। तो इसमें मेरे पास इंसेक्ट्स हो सकते हैं, इसमें मेरे पास हनी बी हो सकता है जैसे फॉर एग्जांपल, ठीक है। या तो मैं यहाँ पर बात, मेरे पास स्नेक ऐसे, मेरे पास देखो मैं तुम्हें फोटोज दिखाता हूँ, मेरे पास यहाँ पड़ी होंगी कि अलग-अलग और पॉलिनेटिंग एजेंट्स हैं, बायोटिक एजेंट्स, जरा हम उनकी फोटोज देखने की कोशिश करते हैं और जरा और विजुअलाइज करने की और अच्छे से कोशिश करेंगे, ठीक है। इसको देखो, ये चिड़िया है, हमिंग बर्ड को तुम अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। This is also a pollinating agent. अब देखो सवाल ये आता है ना कि नॉन लिविंग एजेंट को तो कुछ देने की जरूरत नहीं है, हवा और पानी में तो नेचुरली काम चल रहा है, लेकिन अगर मैं कभी भी बायोटिक एजेंट्स का इस्तेमाल करूंगा तो कोई बायोटिक एजेंट सस्ते में नहीं निपटेगा। हर एक बायोटिक एजेंट कुछ ना कुछ फायदा चाहिए उसको, बिना फायदे के बायोटिक एजेंट नहीं बैठ सकता, याद रखना। तो यहां पर हम बात करते हैं फायदा क्या मिलेगा, या तो नेक्टर प्रोवाइड कर दो, या तो पॉलन लेकर के चला जाए, या लालच दे दो। तुमने पढ़ा है ना सेक्सुअल डिसीट का एग्जाम्पल निकल करके आता है कि ऐसा भी हो सकता है, ऐसे भी सिनेरियोज आते हैं कि एक जो फ्लावर है वो अपने आप को एक फीमेल मधुमक्खी की तरह रिजेंबल करने लगता है। पॉलिनेशन करवाने के लिए किस हद तक गिरा है ये फूल, तुम देखने की कोशिश करो कि अपने आप को फीमेल जैसा बना लिया उसने, ये मान लिया कि ये मेल ऐसे ही भ्रमित हमेशा घूम रहा है, वो उड़ते उड़ते देखेगा कि अरे ये फीमेल कहां से आ गई, वो फीमेल के पास जाके पहुंच जाएगा, वहां जाएगा। इसको सेक्सुअल डिसीट कहते हैं, डिसीट धोखा, सेक्सुअल डिसीट होता है उस पर्टिकुलर बम्बल बी के साथ। एनसीईआरटी एग्जांपल है, तो हम सेक्सुअल डिसीट की बात करते हैं। ये भी पॉलिनेशन का मैकेनिज्म है। तो अलग-अलग जुगाड़ है यार कि पेड़ पौधे कुछ भी यहाँ कर रहे हैं, या तो फायदा पहुंचा रहे हैं, ठीक है, ऐसे सेक्सुअल डिसीट कुछ नहीं हो रहा तो आओ तो मैं ऐसा हनी ट्रैप करते हैं, ठीक है, अलग ही सिनेरियो चल रहा है। तो हम यहाँ बात करते हैं इन सारे। तो यहाँ पर अगर देखो चिड़िया पॉलिनेट करे तो एक शब्द पीछे लगाना हमेशा फिली, चिड़िया करे तो शब्द यूज करना ऑर्निथोफिली, याद रखेंगे, ठीक है। फिर मैं मेंशन कर सकता हूं, ये देखो इसको क्या फायदा मिलता है, नेक्टर मिल जा रहा है, पॉलन उठा के ले जा रही है, अपना शहद वहद बना रही है, समझ करके चलना, ठीक है। तो यहां पर मैं मेंशन कर सकता हूं, अगर कीड़े मकोड़े कर रहे हैं तो एंटोमोफिली शब्द का इस्तेमाल करते हैं, अल्ट्रा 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 क्रिटिकल, ठीक है। उसके बाद मेरे पास देखो ये, इसको देखो चिड़िया है ये, ठीक है। चमगादड़ अगर पॉलिनेट करे तो हम लोग मेंशन करते हैं कीरोप टेरोफिली के नाम से जानते हैं कि अगर चमगादड़ एज ए पॉलिनेटिंग एजेंट यहां पर काम कर रहा है तो ठीक है। अगर snail as a pollinating agent काम करे तो हम मेलाकोफिली के नाम से जानते हैं, इसको दिमाग में रखेंगे, ठीक है। अगर सांप एज ए पॉलिनेटिंग एजेंट काम करे तो हम लोग इसको ऑफियोफिली के नाम से जानेंगे। ये सारे के सारे कुछ ऐसे ऐसे टर्म हैं जो जीवन में तुम्हारे काफी बार काम आ रहे होंगे बिल्कुल से। एक बच्चा कह रहा है sir some are not in NCERT, is it necessary to remember? Yes it is necessary. Mic गिर गया, रुको। अगर नेसेसरी ना होता, अब रुको माइक लगाना पड़ेगा, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं कि अगर नेसेसरी ना होता तो मैं बोलता ही ना, मैं फालतू बात बोलता ही नहीं, ठीक है। मैं बता देता हूँ यार ये बिना मतलब का है। कभी कभी ना पीवाईक्यू आते हैं, ठीक है। अब उनमें क्या होता है ना कि अलग अलग ऑप्शंस में ऐसे टर्म होंगे, एनसीईआरटी बेस्ड ही आंसर होगा, लेकिन चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन अगर तुम्हारे अलग आ गए बिना पढ़े तो कॉन्फिडेंस हिल जाता है, है ना। उसी को बैलेंस करने के लिए मैं यहां पर तुम्हें मेंशन करता हूं। तो ये क्या हो गया, हम ऑफियोफिली की बात कर रहे हैं, ठीक है। एक और मैं बता दे रहा हूं, अगर आंट, एंट, सॉरी एंट बोलते हैं, मेरा थोड़ा इंग्लिश में कभी एक बार मैं ऐसा आंट बोला था, कोई बोला कि आंट मतलब चींटी नहीं, आंट मतलब आंटी वाला आंट होता है, तो इसको एंट या जैसा भी बोलना है बोल लो, ठीक है। एंट या टर्माइट की अगर मैं बात करूंगा तो हम लोग शब्द यूज करते हैं मिर्मिकोफिली। याद रहेगा क्या, क्या शब्द निकल के आते हैं, हम लोग बिल्कुल मेंशन करते हैं इसको मिर्मिकोफिली के नाम से जानते हैं। तो ये सब मेरे सामने अलग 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 पैटर्न्स ऑफ पॉलिनेशन की बिल्कुल से मैंने बात करी कि कैसे कैसे अलग अलग पॉलिनेटिंग एजेंट्स आ सकते हैं। इसमें एनसीईआरटी की इंपॉर्टेंट लाइनों को मैं ऑलरेडी तुम्हारे सामने ले आकर के बिल्कुल से रख चुका हूं, ठीक है। अब मेरे सामने एक और बहुत बड़ा सवाल निकल करके आता है, ठीक है, है ना, ध्यान से समझना कि चलो पॉलिनेशन के हमने एजेंट्स देखे, हमने अलग-अलग मैकेनिज्म देखे, एक छोटा सा सब हेडिंग रह गया, बस एक टर्म में सुन लो, पॉलन किट। पॉलन किट का मतलब होता है जो भी हमारे पास इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर्स होते हैं ना, उनमें एक येलो येलो कलर का स्टिकी सब्सटेंस प्रेजेंट होता है जो अटैचमेंट में मदद करता है, येलो अट्रैक्टिव कलर का, ठीक है। तुमने कभी अगर हिबिस्कस, एक काला टी शर्ट पहन के जाओ और एक हिबिस्कस का फूल लो और अपने ऊपर ऐसे ऐसे दो तीन बार डस्ट करो, पूरा पीला पीला हो जाएगा तुम्हारा काला रंग का टी शर्ट, ठीक है। वही वो पॉलन है, ध्यान रखना। इंसेक्ट पॉलिनेटेड है तो वहां पर हम ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि किस प्रकार से वो पीला पॉलन किट की बात करते हैं, इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर से लिंकअप करके रखेंगे, ठीक है। तो इतना दिमाग में रखो। अब हम चलते हैं आगे। अब आगे के डिस्कशन होता है भाई, ध्यान से समझना। अब अगला जो डिस्कशन है अल्ट्रा क्रिटिकल है। अगला जो डिस्कशन है मैं उसका एनसीईआरटी रेफरेंस दे दूं। निकल के कोई बच्चा आके बोलेगा कि सर आप एनसीईआरटी का स्लाइड क्यों नहीं लाए सर, एक तो स्कैम तो चल ही रहा है एनसीईआरटी हिंदी टू इंग्लिश, ठीक है, मैं भी बताऊंगा स्कैम, थोड़ा ये खत्म कर लूं तो बताऊं। देखो माता में एक पैराग्राफ है आउटब्रीडिंग डिवाइसेस।
इस पैराग्राफ में बहुत कुछ बताया है, लेकिन किसी को क्या कहते नहीं बताया। ये ऐसा बोला है कि तुम्हें पता है ऐसा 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 होता है, तुम पूछो उसको क्या कहते हैं, माता बोलेंगे हम क्यों बताएं क्या कहते हैं, खुद देखो। तो मैं तुम्हें सारा बताऊंगा। इस पैराग्राफ में बहुत कुछ छुपा है, हम जरा उसको डिकोड करने की यहां पर बिल्कुल से कोशिश करेंगे, ध्यान से समझें। एक बच्चा कह रहा है पॉलन रॉबर बताओ। अरे पॉलन रॉबर क्या होता है पता है? कि जो क्या हुआ कि एक दिन एक मधुमक्खी जा रही थी, बोले सेक्सुअल डिसीट का उसका धोखा हुआ। बोले अच्छा तुम हमें हनी ट्रैप करोगे, ऐसे कैसे, तुम्हारा एक काम करते हैं, रुको मैं आऊँगा और तुम्हारा पॉलन ग्रेन भी ले जाऊंगा और तुम्हारा पॉलिनेशन भी नहीं करूंगा। उनको हम पॉलन रॉबर्स कहते हैं। ऐसी भी वेराइटीज हमें देखने को मिलती है। एक बालक का डाउट आ रहा है एलिंगडन डी रोजारियो का, बड़ा मस्त नाम है तुम्हारा, कि can you please tell what is ubiusc body. It is something that is going to help in the production of sporopollenin released by, actually pro-ubisk body आता है, फिर उसका यूबिस्क बॉडी बनता है, स्पोरोपोलिनिन बनाने में मददगार होता है। और कोई डाउट है किसी को? क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। अब हम लोग चलते हैं आगे और आप देखो कंसेप्ट को समझो। अब बहुत गहराइयों में मैं चलने जा रहा हूं, कंसेप्चुअल, ठीक है। अब ध्यान से समझना, पूरा अटेंशन तुम्हारा स्क्रीन के ऊपर। अब हम यहां पर जब पॉलिनेशन पैटर्न्स की ही बात करने बैठे हैं तो यहां पर जो क्रिटिकल डिस्कशन आता है दो प्रकार के पॉलिनेशन के ऊपर। एक पॉली, क्या हुआ, एक सेकंड रुकेंगे गाइस, कुछ तो हुआ है, कुछ हो गया है। हाँ, तो मेरे पास यहां पर डिस्कशन आता है दो पैटर्न्स ऑफ पॉलिनेशन के ऊपर। एक पॉलिनेशन को मैं कहता हूं सेल्फ पॉलिनेशन, एक पॉलिनेशन को मैं कहता हूं क्रॉस पॉलिनेशन। देखो हर पॉलिनेशन का अपना अपना फायदा है, हर पॉलिनेशन का अपना अपना नुकसान है, ठीक है। अगर मैं सेल्फ पॉलिनेशन की बात करूं तो सेल्फ पॉलिनेशन अगर मैं करता चलूं करता चलूं करता चलूं तो मुझे प्योर लाइंस देखने को मिलते हैं। मुझे प्रॉपर होमोजाइगस कंडीशन अगर इवॉल्व करवानी हो तो मैं सेल्फ पॉलिनेशन बार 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 करवा के कर सकता हूं, ठीक है। सेल्फ पॉलिनेशन प्रिजर्व करने में भी काम आता है कि preserving whatever the genetics is of that, ठीक है। क्रॉस पॉलिनेशन की अगर मैं बात करूंगा तो क्रॉस पॉलिनेशन से हमें वेरिएबिलिटी देखने को मिलती है। बार बार सेल्फिंग से इनब्रीडिंग डिप्रेशन आता है, उसका निवारण क्रॉस पॉलिनेशन में छुपा हुआ है। तो सबके अपने फायदे, नफा नुकसान सबका अपना है, ठीक है। हमें यहाँ पर यह समझना है कि मदर नेचर में ऐसा क्या-क्या जुगाड़ है जिसकी वजह से सेल्फ और क्रॉस पॉलिनेशन प्रमोट या डिमोट होता है। तो मेरे पास कुछ कीवर्ड्स हैं, मैं सिर्फ कीवर्ड्स की स्लाइड तुम्हारे सामने रखूंगा और हम लोग कीवर्ड्स को एक-एक कीवर्ड को समझेंगे। मैं लिखूंगा नहीं, समझाऊंगा, ठीक है। लिखा लिखाया कंटेंट के लिए कुछ और फॉलो करें, because उससे सिलेक्शन जो है, आउटपुट जो है नहीं आता। ये समय नहीं है कि तुम लिख लिख के उसी में खच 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 खच, चलो नोट्स बनाओ, खच खच, क्या करोगे इतना नोट्स बना के। हमेशा मैं यही कहता हूँ दिमाग में डालना, I need all your attention here on the screen.
मैं बात करता हूं सेल्फ और क्रॉस पॉलिनेशन की, ध्यान से समझना। सेल्फ पॉलिनेशन का सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट, मैं क्या कह रहा हूं कि सेल्फ पॉलिनेशन में एक ही फूल है, उसी फूल के विदिन सब कुछ होना है, that is self pollination, right. So सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट, अगर एक ही फूल में सारा कुछ होना है, उसके लिए उसी फ्लावर में मुझे मेल और फीमेल पार्ट्स चाहिए। यानी कि the most fundamental requirement for self pollination to happen is having a bisexual flower. यानी कि the flower must be bisexual. When I say bisexual, what is my fundamental logic here is very simple कि male and female parts on the same flower, it must be bisexual. Very critical point, ठीक है। क्या कह रहे हो? मेगास्पोरोजेनेसिस। ये देखो, जो बच्चे एनसीईआरटी खोल के देखो, माता एक तरीके से पढ़ाती हैं, मैं एक तरीके से पढ़ाता हूं। तुम लोग सोचोगे सर आप मेगास्पोरोजेनेसिस बताएं नहीं, यहां कैसे पहुंच गए। मैं उसको लास्ट में पढ़ाऊंगा और मैं सब जोड़ दूंगा, तुम चिंता ना करो, ठीक है। वो मेरी जिम्मे, अगर मैं नहीं जोड़ पाया तो छोड़ देना मेरी क्लास करना, ठीक है। मैं तो इतना ओपन बोलता हूं यार, फिर भी परेशान हो। वापस आओ, मैं मोनोक्लिनी की बात करता हूं, बाइसेक्सुअलिटी की बात करता हूं। अगर मेल और फीमेल एक ही फूल के ऊपर प्रेजेंट हैं तो चांसेस ऑब्वियस सी बात है बहुत हाई है सेल्फ पॉलिनेशन होने के। अब ध्यान से समझना, सिचुएशन कुछ यूं है कि मेरे पास ये है फीमेल, ठीक है, और यहां पर है बेचारा मेल। अब ध्यान से समझना, एक ही फ्लावर पे मेल और फीमेल दोनों हैं, लेकिन हुआ कुछ यूं कि भाई मेल तैयार हो गया, खूब एक्साइटेड, यस अब हम जाकर के सीड बनाएंगे, अब हम फ्रूट बनेंगे। ये मेल भागा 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 किसी हिसाब से उड़ते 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 यहां तक पहुंचा। यहां आने के बाद पता लगा बैठा हुआ है मेल की यार अब फीमेल तैयार होगी, अब फीमेल तैयार होगी, फीमेल तैयार ही नहीं हो रही। बात तुम्हें समझ में आ रही है क्या? यानी कि यहां पर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये भी निकल के आता है कि अगर मुझे सेल्फ पॉलिनेशन करवाना है तो मेल और फीमेल का जो मैचुरेशन है, जो सेक्स ऑर्गन्स का मैचुरेशन है, वो ऐसा नहीं कि आज जो है ये मैच्योर हुआ कल ये मैच्योर हुआ। बात समझ रहे हो क्या? There should be some kind of synchrony between, क्या कह रहे हो, मेल बेचारा क्यों, अलग बात है यार, इस पे कभी और हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अभी यहां पर लौट करके आएंगे, ठीक है। हाँ, तुम लोग ना कंसेप्चुअल टॉपिक मत पकड़ा करो, यही बोल दो, मैं कभी ऐसे बोल दूं बेचारा मेल बेचारा फीमेल, ऐसे ही बोल दूं, चलता है यार, वापस आओ। हाँ, तो अब यहां क्या हो रहा है, ये पॉलन ग्रेन उड़ता उड़ता यहां पर आया। अब हुआ क्या कि अगर मुझे सेल्फ पॉलिनेशन करवाना है तो मैं होमोगैमी की बात करता हूं। होमोगैमी का मतलब है सेम समय पर मैचुरेशन की बात करता हूं, इसको समझ करके बिल्कुल से रखेंगे, ठीक है। अब इसका पैरेलल देखो, अगर मुझे इसी केस में क्रॉस पॉलिनेशन प्रेफरेंस देखना है तो अगर एक पौधा है, एक फूल है, उसमें सिर्फ मेल फ्लावर है, एक फूल है उसमें सिर्फ फीमेल फ्लावर है, ध्यान से समझना, ठीक है।
तो ऑब्वियस सी बात है ये मेल फ्लावर अपने आप से तो पॉलिनेट करेगा नहीं, खुद ही को पॉलिनेट करे, क्या करेगा खुद ही को पॉलिनेट करके? बात समझ में आ रही है क्या? इसका मतलब अगर डाइक्लिनी है, यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स हैं, यानी कि एक फ्लावर सिर्फ मेल है, एक फ्लावर सिर्फ फीमेल है, तो हम उस सिनेरियो की बात कर रहे हैं तो क्रॉस पॉलिनेशन प्रेफर होगा, ये दिमाग में रखेंगे। दूसरा पॉइंट यहां पर होमोगैमी, जैसे मैंने लिखा कि सेम टाइम मैचुरेशन है। डाइकोगमी मतलब अलग अलग टाइम, इसमें दो शब्द आते हैं, एक शब्द आता है प्रोटोगाइनी, एक शब्द आता है प्रोटैंड्री। अब देखो पॉलिनेशन मतलब मेल फीमेल मिल रहे हैं एक तरीके से। अब देखो हुआ कुछ यूं कि मान लो दो लोग जा रहे खाना खाने, हुआ कुछ यूं कि एक बेचारा को दोनों को दस बजे पहुंचना था, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट पे जा रहे हैं, अलग प्रकार के लोग हैं, तो दस बजे पहुंचना था, बेचारा मेल पहुंच गया नाइन थर्टी पे, ठीक है, और फीमेल आ रही है एक बजे। अब सिचुएशन बड़ी खतरनाक है, उल्टा भी हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटी हैं। अब इस सिनेरियो में क्या होगा, बेचारा मेल वेट करते करते ग्यारह बजे तक रुका, ग्यारह बजे फ्रस्ट्रेट होके चला गया। यानी कि यहां पर पहले कौन आ गया, मेल। तो यहां पर क्या कंडीशन है, प्रोटैंड्री। प्रोटो मतलब पहले, एंड्रो मतलब मेल। ऑब्वियस सी बात है इस सिचुएशन में बेचारा एक परेशान हुआ, इसलिए दोनों ही नहीं मिल पा रहे हैं। उल्टा हो गया, मान लो फीमेल बोली नहीं मैं बहुत जल्दी जाऊंगी, तो दस बजे आना था, फीमेल सुबह आठ बजे आ गई, ठीक है। अब बेचारे मेल की क्या गलती, फीमेल एक घंटे दो घंटे में परेशान होकर दस बजे चली गई, मेल अपने टाइम से आधा घंटा लेट आया, आदतें उसकी वैसे खराब चल रही हैं, समझे। तो बेचारा मेल साढ़े दस बजे आया, फीमेल तो अर्ली चल रही है। अब यहां प्रोटोगाइनी हुआ, अब भी दोनों नहीं मिल पाए। सेम सिनेरियो में अगर हमारे पास यहां पर एक पर्टिकुलर फ्लावर है और उस फ्लावर में मेल और फीमेल स्ट्रक्चर्स का मैचुरेशन टाइम अलग अलग है, तो इस सिनेरियो को समझने की कोशिश करना। हम प्रोटोगाइनी और प्रोटैंड्री की बात करते हैं। Dichogamy is the keyword that is going to promote क्या, क्रॉस पॉलिनेशन की हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं। दूसरा कीवर्ड मेरे पास क्या निकल के आता है, क्लिस्टोगमी। क्लिस्टोगमी शब्द का मतलब है, क्लिस्टोस मतलब होता है क्लोज्ड, गैमी मतलब शादी। तो लिटरल मीनिंग के साथ अगर मैं जाऊं तो क्लिस्टोगमी का मतलब हुआ छुपी हुई शादी, ठीक है। तो अगर मेरे पास समझो सिचुएशन जैसे मटर का फ्लावर होता है, ठीक है, मेरे पास यहां पर शायद फोटो भी पड़ी हो, अगर पड़ी हो तो मैं दिखाता हूं, बट शायद ना पड़ी हो, लेट मी चेक। भाई स्क्रॉल हो जा, बट देखते हैं हम लोग फोटो है कि नहीं। फोटो अ, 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 नहीं है गाइस, बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है, we don't have the photo, ठीक है, कोई बात नहीं। आज ही अपने सामने वाले गमले में एक मटर का बीज डालें, कुछ दिन में उसका पौधा आएगा। जब वो पौधे में फूल आएगा तो उस फूल को देखें, जब तुम उसको देखोगे तो तुम ये नोटिस करोगे कि मेल और फीमेल पार्ट्स ना एक्सपोज्ड है ही नहीं, वो अंदर की तरफ छुपे हुए हैं। तो क्लिस्टोगमी मतलब क्या, छुपी हुई शादी। जब हम लोग हम लोग पर्टिकुलर डिस्कस करते हैं, ध्यान से समझें इस चीज को। जब हम पढ़ते हैं principles of inheritance and variation, तब हम पढ़ते हैं हमारे तुम्हारे सबके सेकंड फेवरेट मेंडल बाबा के बारे में। हम कहते हैं मेंडल को सक्सेस क्यों मिली, हम वहां पढ़ते हैं मटर का फ्लावर क्लिस्टोगेमस था और क्लिस्टोगेमस होने के कारण बाइसेक्सुअल भी था, क्लिस्टोगेमस भी था, मेल और फीमेल एक ही के ऊपर थे। तो चल ये रहा था कि एश्योर्ड सीड सेट था कि उसे फर्क ही नहीं पड़ रहा कि मधुमक्खी आए चाहे मधुमक्खी ना आए, उसका पॉलिनेशन तय है, उसमें एश्योर्ड सीड सेट की मैंने बात बिल्कुल से करी हुई है। बात समझ में आई क्या? तो यहां पर वही क्लिस्टोगेमस की बात करते हैं कि फूल बंद बंद सा है, एक्सटर्नल पॉलिनेटर पर डिपेंडेंट नहीं है, एश्योर्ड सीड सेट है। इसका रिवर्स होता है कैस्मोगमी, ओपन फ्लावर, ठीक है, क्रॉस को प्रमोट कर रहा है। एक होता है बड पॉलिनेशन। देखो क्लिस्टोगमी बड पॉलिनेशन में लोग जबरदस्ती कंफ्यूज रहते हैं। बेसिक सा पॉइंट ये कि क्लिस्टोगमस में फ्लावर जो है बंद है, मेल और फीमेल एक्सपोज्ड नहीं है, ध्यान से समझना। लेकिन बड पॉलिनेशन में ना फूल कभी खिल ही नहीं रहा, ध्यान से समझना इस चीज को, ठीक है। इसको दिमाग में रखेंगे कि अगर मैं बड पॉलिनेशन की बात करता हूं तो इसमें फूल कभी खिल ही नहीं रहा, that is the particular scenario that I am talking about, ठीक है। तो ये क्लैरिटी से रखें इनको। यहां पर डाइक्लिनी हुआ, डाइकोगमी हुआ, कैस्मोगमी हुआ। अब हेट्रोस्टाइली, हर्कोगमी, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, इनको समझाता हूं, ठीक है। अगर मैं बात करूंगा हेटेरोस्टाइली की, तो देखो सिचुएशन क्या है। ये मान लेते हैं मेरे पास स्टिग्मा है और ये मेरे पास मेल है। अब तुम देखो ये इतना बड़ा, ये बेचारा इधर ही रह गया, तो बेचारा मेल फीमेल तक पहुंच ही नहीं पा रहा, ये तो बहुत गैप हो गया है बिल्कुल से। बात तुम्हें समझ में आ रही है क्या? तो यहां पर शब्द जो निकल के आता है वो निकलता है हेटेरो। हेटेरो मतलब क्या? अलग अलग स्टाइली। स्टाइली का मतलब क्या होता है? अलग अलग स्टाइल वाले। नहीं सर, अलग अलग स्टाइल की बात नहीं कर रहे हैं। अगर फिलामेंट या स्टाइल की लेंथ में डिफरेंस हो तो हम उसे हेटेरोस्टाइली के नाम से जानते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हम इसको क्या कहते हैं? हेटेरोस्टाइली के नाम से जानते हैं। बेचारा पॉलन फुदक फुदक के भी फीमेल के पास जो है नहीं पहुंच पा रहा है। ऐसे याद रखें, हेटेरोस्टाइली, स्टाइल मार रहा है यहां पर कोई ना कोई, बेचारा मेल छोटा रह गया या फीमेल छोटी रह गई, इनमें से कोई कंडीशन की हम बात यहां पर कर सकते हैं, याद रहेगा बिल्कुल से। तो ये हेटेरोस्टाइली है। दूसरा जो मेथड है यहां पर वो है हर्कोगमी। हर्कोगमी का मतलब ऐसा समझ लो, जस्ट फॉर, देखो एनसीईआरटी में नहीं है ये, लेकिन हम एनसीईआरटी मॉर्फोलॉजिकल बैरियर की बात कहती है, तो मैं बस तुम्हें टर्मिनोलॉजीज लिंक कर रहा हूं कि हर्कोगमी का मतलब होता है अगर मेल और फीमेल के बीच एक दीवार आ जाए, तो भी ये मिल नहीं पा रहे, मतलब existence of any kind of morphological barrier. Again, it's not in our syllabus in detail, so we'll not be studying about it, but just you need to remember it, ठीक है? So हम यहाँ पर बात करते हैं किस चीज की, हर्कोगमी की बात करते हैं। क्लियर है क्या? फिर हमारे पास लास्ट आता है सेल्फ इनकम। बहुत ही दुख भरा मोमेंट है ये सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी मेल के लिए। होता क्या है, समझने की कोशिश करना। ये है स्टिग्मा, ये है यहां पर स्टाइल और ओवरी, यहां पर मेरे पास मेल पार्ट है। सपोज करो एक पॉलन बेचारा एक मधुमक्खी के टांग पे लटक के, समझना एक पॉलन एक मधुमक्खी की टांग पे लटका है और ये मधुमक्खी जा रही है और यहां उसे एयर ड्रॉप कर दी। अब ये पॉलन ग्रेन यहां बैठा, तुम्हें पता होगा ये पॉलन और पिस्टिल के बीच डायलॉग होता है, फीमेल ऐसे अलाउ नहीं करती, ध्यान से समझना इस चीज को। There is a dialogue between pollen and pistil, और ये इसको बोलती है, है तुम तो यहीं से आ रहे हो, तुम तो यहीं वाले पॉलन ग्रेन हो। इस सिचुएशन को हम क्या कह रहे हैं, सुनो, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी, कि हम बोलेंगे कि हम अपनों को बोलेंगे बाय बाय। बात को समझने की कोशिश करना, this trait is a genetic trait और the female is not allowing this pollen grain to germinate here. यार रिजेक्शन हो गया है बेचारे का। बात समझ में आ रही है क्या? हम इसको मेंशन करते हैं सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। बात समझ में आ रही है क्या? डू यू है ना understand this particular point? So it's a genetic trait. तो अब मेरे पास यहां पर इनको हम कहते हैं contrivances for self and cross pollination. कहीं कहीं पे देखो, तुम अभी बहुत सारे ऑल इंडिया लेवल के टेस्ट सीरीज दोगे, है ना, अगर नीट क्रैक करना है तो दोगे, नहीं करना है तो बस बैठ के थ्योरी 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 पढ़ते रहोगे, ठीक है। जब तुम अलग अलग टेस्ट सीरीज दोगे तो हर टेस्ट सीरीज का हर टीचर चाहता है उसका बच्चा बेस्ट करे, तो हर टीचर कुछ ना कुछ तिगड़म लगा के कभी कभी टफ क्वेश्चन बनाता है। तो कभी भी वो टफ एक लिमिट में ही बनाएगा। मैं उस लिमिट तक सिलेबस कराता हूं कि जहां तक कोई भी कुछ भी पूछे तुम्हारा गलत ना हो। ये सारी टर्मिनोलॉजीज अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तुम्हें दिमाग में डाल करके बिठा करके चिप करके रखना, ठीक है। यहां तक क्लियर है सबको? बात समझ में आई? जेनेटिक रीजन है बिल्कुल से, ठीक है, दैट इज द रीजन, है ना, जेनेटिक रीजन के कारण। बैक बेंचर नाम है इस बच्चे का और अपने डीपी में लगा रखा है इसने, सब मोह माया है। और वो लिखता है sir please tell me meiosis never occur in haploid organism. मैं तुम्हारा जवाब दे सकता हूं मगर दूंगा नहीं, मैं तुम्हें एक दूसरा एग्जांपल बताऊंगा, कभी ट्राई करना बैक बेंचर। तुम्हारे घर पे कोई गेस्ट आए, मम्मी पापा बैठ के उन गेस्ट से बात कर रहे हैं और बात कर रहे हैं कि यार पता है आजकल आलू बहुत महंगा हो गया है। तुम बीच में फुदक के पहुंचो और चिल्लाने लगो, कि यार आपको पता है बिल्कुल से कि है ना मैं आज नाचना शुरू करने जा रहा हूं, तुम बताओ मम्मी पापा तुमसे क्या कहेंगे, बेटा शांत हो जा, जरूरी डिस्कशन चल रहा है। कहने का मतलब जब कुछ और चर्चा हो रही है तो बीच में ऊट पटांग चर्चा ना घुसाएं, इससे तुम्हारा भी समय, अभी इसमें मैं टाइम वेस्ट करूंगा इसमें बता के तुमको, लेकिन मैं तुम्हारा पॉइंट का आंसर नहीं दूंगा क्योंकि इररिलेवेंट हरकत है, ठीक है। जब कुछ टॉपिक चल रहा हो तो टॉपिक पे ध्यान दो, ऊपर नीचे की चीजें लेकर के बिल्कुल से ना आओ, ठीक है, बढ़िया। तो यह हमने कॉन्ट्राइवेंसेस देखे। अब बारी आती है फीमेल की स्टडी करने की। तो अभी तक हमने ये देख लिया कि मेल कैसे तैयार हुआ, हमने मेल को फीमेल तक पहुंचा दिया, लेकिन अभी तक हमें यही नहीं पता कि फीमेल कैसे तैयार हुई, फीमेल डेवलपमेंट किस प्रकार हुआ। अब वो समय आ चुका है कि अब हम आगे बढ़ेंगे और समझेंगे कि फीमेल डेवलपमेंट आखिरकार किस प्रकार होता है, ठीक है। बहुत ध्यान से विजुअलाइज करने की, आंख कान खोल करके समझने की कोशिश करेंगे। हे स्लाइड, कहाँ गई तुम? स्लाइड हमारे बीच किसी भी पल आते हुए, है ना। हाँ, वैसे तो मैं तुम्हें अपने ही डायग्राम से सिखाऊंगा, मैं एक दो चीज तुम्हारे लिए छोड़ता हूं, तो प्लीज क्लास के बाद आउटलाइन गो थ्रू किया करो, ठीक है। मैं यहाँ कंसेप्ट मैपिंग करा रहा हूं इन 21 टॉपिक्स का, वो मैं करवा के छोड़ूंगा, कंसेप्चुअल कोई फ्लॉ नहीं रहेगा तुम्हारे जीवन में। अब तुम देखो मेरे पास स्ट्रक्चर्स क्या हैं, पूरी शिद्दत से हम लोग यहाँ आराम से ड्रॉ करते हैं। लास्ट टॉपिक है, एकदम चिल रिलैक्स तरीके से पढ़ो, समझो, सीखो। खड़े खड़े पढ़ाने में पता है मुझे भी बड़ा आराम है, ठीक है। पहली बात ऐसे एक नहीं तो आईपैड पे देखो, फिर स्क्रीन पे देखो, पूरा जो है दिमाग हिल जाता है। यहाँ तो मैं चैट ही कभी-कभी देखता हूँ और फिर मैं वॉक भी ले ले रहा हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखेंगे, ये है स्टिग्मा, ये है स्टाइल, ये है ovary. This whole structure is the megasporophyll. इसके अंदर यहाँ पर प्लेसेंटा तुम सुने होगे, जिसके अंदर ओव्यूल्स एग्जिस्ट करते हैं। अगर मैं एक ओव्यूल को निकाल करके एक स्ट्रक्चर देखने की कोशिश करूं तो मेरे सामने कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर जो है निकल करके आता है। इस ओव्यूल का स्ट्रक्चर भिन्न भिन्न प्रकार का होता है, जैसे ऑर्थोट्रोपस, एनाट्रोपस, हेमी एनाट्रोपस, अलग-अलग प्रकार के ओव्यूल की हम लोग बात करते हैं। यहां पर हम इस बेसिक स्ट्रक्चर को देखने की कोशिश करेंगे जरा, ठीक है। यहां पर मेरे पास ये जो स्ट्रक्चर है एक नंबर, इसको कहते हैं फ्यूनिकल, इससे ये यहां पर जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये जो पॉइंट है, जो जिस पॉइंट ऑफ अटैचमेंट को मैं कह रहा हूं, इसको हम लोग कहते हैं हीलम। हीलम यहां पर जो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है। ये जो दो स्ट्रक्चर्स तुम्हें दिख रहे हैं ये हैं तुम्हारे इंटीग्यूमेंट्स। इसको मैं नंबरिंग के हिसाब से लिखता हूं। Number 3, this is your integument, this is your outer integument, this is your inner integument, this is your outer integument, this is your inner integument, ठीक है। There are two poles, this is called as the micropylar end and this is called as the chalazal end, ठीक है।
और यहां पर प्रेजेंट होते हैं कुछ सेल्स जिनको हम लोग कहते हैं क्या, छह नंबर न्यूसेलर सेल्स के नाम से जानते हैं। यहां तक बातें समझ में आ रही है क्या? This should be जो है बिल्कुल से क्लियर एंड क्लैरिटी के साथ तुम्हारे दिमाग में घुसा हुआ टू ऑल ऑफ यू, ठीक है। ध्यान से समझेंगे क्या कह रहे हो। पतले भी हो जाओगे सर यार, और मैं कितना, मैं गायब, मैं ऑलरेडी इतना पतला हूं, इससे पतला हुआ तो मैं एग्जिस्ट ही नहीं करूंगा ना, मैं तो गायब हो जाऊंगा। तुम लोग कैसी बातें कर, फोकस here है, हाँ कुछ भी बातें करते रहते हो, ठीक है। तो ये रहा फ्यूनिकल, ये रहा हीलम, ये रहा आउटर इंटीग्यूमेंट, इनर इंटीग्यूमेंट, यहाँ nucellar cells, outer integument, inner integument, micropyle और चलाजा की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। अब भविष्य को समझो, भविष्य में ये जो ओवरी है ये फ्रूट बनाएगी, ठीक है, और ये जो ओव्यूल है ये सीड बनाएगा। उस सीड का जो सीड कोट होगा वो ये इंटीग्यूमेंट होगा। जो हम भविष्य में जाकर के पढ़ेंगे टेस्टा और स्टेगमेन यानी आउटर सीड कोट और इनर सीड कोट की हम बात करेंगे, वो हमारे पास कौन बनाता है, इनर और आउटर इंटीग्यूमेंट बनाते जाते हैं। इसको दिमाग में डाल के, बिठा के, चिपका के, घुसा करके रख लेना, ठीक है। अब सवाल आता है सर फीमेल डेवलपमेंट कहां पर होगा, तो यहीं पर सेल्स होते हैं जो फीमेल डेवलपमेंट बिल्कुल से करवाते हैं। फीमेल डेवलपमेंट बड़ा सॉर्टेड, बड़ा सिंपल, बड़ा सुशील, प्यारा सा है। ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। जिस प्रकार माइक्रोस्पोर मदर सेल था उसी प्रकार मेरे पास यहां पर एमएमसी दोबारा है, जिसको मैं कह रहा हूं मेगास्पोर मदर सेल की मैं बात कर रहा हूं। इस मेगास्पोर मदर सेल एक पर्टिकुलर डिप्लॉइड सेल है जिसके अंदर मियोसिस होती है। मियोसिस के बाद मुझे यहां पर मिलते हैं चार सेल्स, ठीक है। अगर मैं इस एंड को माइक्रोपाइलर एंड माइक्रोपाइलर पोल कह रहा हूं, इसको मैं चलाजल पोल कह रहा हूं, तो मैं यहां पर मेरे पास चार मेगास्पोर्स देखने को मिलते हैं। फीमेल डेवलपमेंट कुछ बड़ा ही खास है, ध्यान से समझना। माइक्रोपाइल से चलाजा की तरफ चार मेगास्पोर्स हैं। मेल में क्या था, ऐसे ही हमें माइक्रोस्पोर टेट्राड मिला था। जो मेल्स के केस में हमें माइक्रोस्पोर टेट्राड देखने को मिला था, उसमें से टेट्राड का हर एक सेल आगे जाकर के पॉलन ग्रेन बना रहा था। मगर यहां पर कुछ यूं होगा कि यहां पर जो चार मेगास्पोर बने हैं, चार में से तीन मेगास्पोर टे हो जाएंगे। टे हो जाएंगे मतलब समझते हो, पानी पी लूं तो बताऊं, रुको एकदम से, ठीक है, फोकस करेंगे हियर, ठीक है। तो यहां पर चार में से तीन जो हैं वो डीजनरेट हो जाते हैं। कौन से? ये वाले।
तो सवाल क्या आ सकता है, which megaspore survives? Only one, the one on the chalazal pole survives. So this particular megaspore survives और इसी को हम लोग कहते हैं फंक्शनल मेगास्पोर के नाम से जानते हैं। क्या यहां तक की चीजें हर बालक और बालिका के दिमाग में घुस चुकी हैं कि what is a functional megaspore? This is a functional megaspore that you can observe over here. I hope so it's absolutely clear to all of you in the class. क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। तो हमने यहाँ पर समझ लिया क्या फंक्शनल मेगास्पोर की बात बिल्कुल से समझ ली। मैं ना ये चार्ट को ऐसे अगर चिपका दूं तो मुझे इधर ही देख के, हाँ कुछ करना, मैं कुछ करता हूँ, रुको चैट का, ठीक है चलो चैट को मैं यहाँ नीचे रख दे रहा हूँ, फिर से आएंगे। हम फंक्शनल मेगास्पोर की बात करते हैं। अब होगा क्या, देखो ये एक डिप्लॉइड सेल है, ये हैप्लॉइड है, ये हैप्लॉइड है, हैप्लॉइड है, हैप्लॉइड, मात्र एक बचा। ये जो एक बचा इसमें क्या डेवलपमेंट है, अंदर हुआ पहला माइटोटिक डिवीजन, अंदर बने दो हैप्लॉइड न्यूक्लियाई, दोनों एक इधर गया एक इधर गया, तो दो हैप्लॉइड न्यूक्लियाई बने माइग्रेटिंग टुवर्ड्स the poles, एक ऊपर और एक नीचे। फिर से एक माइटोटिक डिवीजन हुआ, एक से बने फिर से दो से बने क्या, चार बन गए बिल्कुल से, ठीक है। चीजों को समझने की कोशिश करेंगे, बिल्कुल से दिमाग में डाल करके बिल्कुल से रखेंगे। फिर आगे क्या हुआ, चीजों को समझने की कोशिश करो। फिर से यहां पर माइटोटिक डिवीजन हुआ और अब एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ न्यूक्लियाई बन गए और हर एक न्यूक्लियाई यहां पर हैप्लॉइड जो है बिल्कुल से न्यूक्लियाई की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो मेरे पास इतना सारा हैप्लॉइड न्यूक्लियाई आ गया। अब इसमें सेल मेम्ब्रेन वॉल वगैरह डेवलप हो करके अल्टीमेटली जो मेरे पास स्ट्रक्चर निकल के आएगा वो कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर होगा, देखना बहुत ध्यान से, ठीक है। मेरे पास यहां पर तीन सेल आएंगे हैप्लॉइड, ऐसे ही मेरे पास निचले हिस्से में एक दो, ये दो सेल आ गए हैप्लॉइड। ऐसे ही यहां पर अगर मैं देखने की कोशिश करूंगा तो एक ये सेल आ गया हैप्लॉइड, और मैं देखने की ऐसे ही कोशिश करूंगा तो एक ये सेल आ गया। ये जो स्ट्रक्चर मेरे सामने आया इसी को हम लोग कहते हैं एम्ब्रियो सैक के नाम से जानते हैं। और अभी मैं समझाऊंगा इसी स्ट्रक्चर को हम लोग फीमेल गमीटोफाइट के नाम से जानते हैं। यहां तक समझ में आया क्या? ये डेवलप होते होते आखिरकार बना क्या, तो कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर बना। अब ध्यान से समझो, इस प्रकार के स्ट्रक्चर तक पहुंचने के लिए कितने डिवीजन्स लगे। तो फंडामेंटल सी बात यहां पर निकल के आती है कि मेरे पास एक बार मियोसिस हुई, मुझे मिला चार मेगास्पोर, चार में से तीन जो है मर गए, बचा एक, यानी कि ultimately one meiosis is equal to one megaspore की मैं बात कर रहा हूं। क्लियर है सबको? अब मैं एक और चीज यहां पर मेंशन करना चाहूंगा कि इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर के अगर मैं फॉर्मेशन की एज सच बात करता हूं तो बहुत ध्यान से और बहुत प्यार से सुनना। मैंने पिछले स्लाइड्स में डेवलपमेंट दिखाया है। ये मेरे पास पहला माइटोसिस है, ये मेरे पास दूसरा माइटोसिस है, ये मेरे पास तीसरा माइटोसिस है। यानी अल्टीमेटली स्ट्रक्चर तक पहुंचने के लिए मुझे तीन माइटोटिक डिवीजन की मैंने बात करी, यानी कि one meiosis and three mitosis will lead to formation of one embryo sac in particular. Is it absolutely clear to all of you in class कि क्या पैटर्न ऑफ डिवीजन है और किस प्रकार से ये अल्टीमेट सेल मेरे पास निकल करके आया? अब ये जो सेल निकल करके आया इसके भी कुछ नाम हैं, हम उन नामों को बहुत ध्यान से समझने की कोशिश, ये क्या हो गया? हाँ, अब हम उन नामों को बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। ये जो मैंने गंदगी की थी इसको मैं साफ कर देता हूं, ठीक है। अब ध्यान से एक एक नाम को सुनना, सीखना और समझना। मेरे पास ये जो सेल्स हैं, मैं इनको नंबर वन कह रहा हूं, सारे के सारे हैप्लॉइड सेल्स हैं, इनको हम कहते हैं एंटीपोडल सेल्स, ठीक है। फिर मेरे पास ये जो सेल है दो नंबर सेल, इसको मैं कहूंगा सेंट्रल सेल, इसकी जो प्लॉइडी होगी वो होगी एन प्लस एन। ये इंपॉर्टेंट है कि मेरे पास यहां पर जो सेंट्रल सेल है इसकी प्लॉइडी एन प्लस एन है, ध्यान रखना। यही जब फ्यूज करता है, ये क्वेश्चन आते हैं कि यही जब फ्यूज करता है तो बनता है सेकेंडरी न्यूक्लियस। क्या बनता है? सेकेंडरी न्यूक्लियस की मैं बात कर रहा हूं, जिसकी प्लॉइडी हम टू एन लिखते हैं। ये सवाल आया हुआ है, काफी बार जान करके रखेंगे, ठीक है। वापस आएंगे फोकस here. अगला ये जो है मेरे पास, इसको मैं यहां पर तीन नंबर लिख दूं, ये भी इसमें इंक्लूडेड है। These are your synergids. मैं किसकी बात कर रहा हूं? ये मैं साइनर्जिड की बात कर रहा हूं। इसी साइनर्जिड के विधिन तुम ऑब्जर्व करोगे ऐसा सुंदर सा झिक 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 झिक, इसको मैं नंबर चार लिखता हूं, जिसको हम फिलीफॉर्म, अरे भाग तुम बेटा नीचे आओ, हाँ, इसको हम क्या मेंशन करते हैं? फिलीफॉर्म एपरेटस के नाम से जानते हैं। ये जो मेरे पास रह गया पांच नंबर, इस पांच नंबर को अगर मैं प्यार से मेंशन करता हूं तो इस पांच नंबर को हम कहते हैं एग सेल। यही पांच नंबर जिसको मैंने कहा एग सेल, इसी को हम लोग कहते हैं अल्टीमेटली फीमेल गमीट के नाम से जानते हैं। और क्योंकि ये फीमेल गमीट इस पूरे स्ट्रक्चर के विधिन है, तो ये पूरा structure bears the female gamete and hence we call this structure as the female gametophyte. क्या यहां तक बातें सबको समझ में आ गई?
यहां तक बिल्कुल से क्या सबको क्लैरिटी आ चुकी है कि मेरे पास यहां पर ये स्ट्रक्चर क्या है, और मैंने इसे कहा फीमेल गमीटोफाइट, यहां सब कुछ हैप्लॉइड है। ये जो स्ट्रक्चर्स हैं, यानी कि ये जो सेगमेंट तुम देख पा रहे हो, इन तीन सेल्स को हम लोग प्यार से एग एपरेटस के नाम से भी जानते हैं। इसको दिमाग में डाल के बिठा करके बिल्कुल से रख ले। तो अब एक तरफ फीमेल तैयार है, एक तरफ मेल तैयार है। जरा दोनों को एक बार पैरेलली बनाया जाए। यहां पर हमने रखा मेल, यहां पर हमने रखा ये, इसके ऊपर हमने बिल्कुल से लगाया क्या, एक इस प्रकार से इंटाइन लगा दियो तुम, और उसके ऊपर हमने क्या मार्क किया, exine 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 exine, इस प्रकार से बिल्कुल से मार्क कर दो बिना किसी दिक्कत के। बाजू में अब हमने को फीमेल बनाना है, यहां पर हम लोग बनाते हैं फीमेल को, ठीक है। फीमेल में यहां पर इसमें दो न्यूक्लियाई तुम लगा दो बिल्कुल से। इसके बाद हम देखेंगे हमारे पास ऊपर आ गए तीन एंटीपोडल, सारे के सारे हैप्लॉइड सेल हैं। इसके बाद हमने क्या लगाया, यहाँ पर एक साइनर्जिड, दूसरा साइनर्जिड, दोनों के दोनों हैप्लॉइड हैं। यहाँ पर फिलीफॉर्म एपरेटस की मैंने बात करी। इसके बाद मैंने यहाँ पर बताया कि मेरे पास एक और सेल मैं मेंशन कर रहा हूं, इस प्रकार से मैं मेंशन कर रहा हूं, समझे। तो एक तरफ मेल तैयार, एक तरफ फीमेल तैयार। यहां तक चीजों को समझने की कोशिश करना। अब हम फर्टिलाइजेशन करवाने जा रहे हैं। You already know how pollination happen. I quickly tell you briefly कि pollination happened and now the pollen has landed on the stigma. There is a pollen pistil dialogue which is a chemical dialogue, and after this particular dialogue the pollen is allowed to germinate. When I say germinate, यानी कि pollen tube emerges out of the germ pore और वो आगे जाकर के पहुंचती है, ठीक है। अब आगे जाकर के जब अल्टीमेट फर्टिलाइजेशन होगा तो क्या होगा, मैं तुम्हें सीधा वहां लेके चल रहा हूं। देखो मेरे पास यहां पर क्या है, मेरे पास यहां पर स्पर्म न्यूक्लियाई है। मैं इसको स्पर्म न्यूक्लियाई वन कह रहा हूं और मैं इसको स्पर्म, इसको ऐसा करते हैं कि मेल गमीट वन है, मेल गमीट टू है, दो मेल गमीट दिख रहे हैं और यहां पर एक फीमेल गमीट है। तो होगा क्या, देखो कि वन मेल गमीट, मैं एक अच्छा सा कलर ले लूं, कौन सा कलर ले लूं, अ, ह, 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 ऐसा करते हैं ये ले लेते हैं कि this male gamete is going to fuse here. Focus, ये मेरे पास एक हैप्लॉइड सेल प्लस एक हैप्लॉइड सेल के फ्यूजन की मैं बात कर रहा हूं, ध्यान से समझना हो क्या रहा है, एन प्लस एन फ्यूजन की बात कर रहा हूं कि when one male gamete fuses with the female gamete, the process you call as syngamy and the product you get is a zygote, that is a 2n structure. बात समझ में आई क्या? तो हमें क्या देखने को मिला, हमें जाइगोट देखने को मिला जो कि पर्टिकुलरली एक 2n structure है। ध्यान से देखो, समझो और सीखो। आगे सुनना, दूसरा जो न्यूक्लियाई है it is going to fuse here with this cell.
Here what is going to happen कि one male gamete fuses with this n plus n kind of thing to give you a 3n structure जो कि भविष्य का एंडोस्पर्म बनाएगा, और इस फ्यूजन को हम लोग कहते हैं ट्रिपल फ्यूजन के नाम से जानते हैं। बात समझ में आई क्या? यानी कि यहां पर जो मैं फर्टिलाइजेशन की ओवरऑल बात कर रहा हूं, यहां पर दो प्रकार से फर्टिलाइजेशन हुआ। One male gamete fuses with this egg cell to form a diploid zygote. बात समझ में आ रही है क्या? That is called as syngamy. And another male gamete fuses with this central cell nuclei to form a triploid endosperm that you call here as triple fusion. And since there are two types of fertilization, we call this overall technique as double fertilization. क्या ये बात सबको समझ में आई? इसको पता नहीं क्यों लोग कॉम्प्लिकेट करते सर डबल फर्टिलाइजेशन नहीं समझ में आ रहा है, कुछ है क्या तुम ही बताओ यार, कुछ कॉम्प्लिकेसी है? बोले नहीं सर इसमें कुछ थोड़ी है। तो यहां तक मेरे हिसाब से हर एक बालक और बालिका को यहां तक क्लैरिटी होगी कि डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता है। अब एक दो और मूलभूत सवालों के जवाब जरा सा हम लोग खोजते हैं और इसके साथ ही हम लोग फिर वाइंड अप करेंगे कुछ ही पल में, ठीक है। तो यहां पर एक और सवाल का जवाब मैं तुम्हें दे दूं। हे डायग्राम, कहाँ विलुप्त हो गए हो तुम, यहां पर आओ। देखो मेरे पास यहां पर ये डायग्राम मुझे बताने की कोशिश कर रहा है कि मेरे पास एंट्री पॉइंट्स तीन है, ठीक है। Please try to understand, I have three methods of the pollen tube entering within. One method is said to be porogamy, one method is said to be chalazogamy, one method is said to be mesogamy. Porogamy का मतलब अगर पॉलन ट्यूब आ रही है डायरेक्टली माइक्रोपाइल से तो मैं पोरोगमी कहूंगा, अगर चलाजा वाले साइड से आ रही है तो मैं चलाजोगमी कहूंगा, अगर बीच से आ रही है तो मैं मीसोगमी कहूंगा। इन टर्मिनोलॉजीज का मतलब दिमाग में डाल करके, चिपका करके, बिठा करके रख ले, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट क्या निकल के आता है, अगला फर्टिलाइजेशन को लेकर के जो मैंने तुम्हें समझाया, ध्यान से समझना, ये वही है जो मैंने ऑलरेडी तुम्हें पढ़ाया। मैं बस एक पॉइंट ऐड करूंगा कि यहां पर देखो तुम पॉलन ट्यूब आ रहा है, ठीक है, vegetative nucleus you can see, the male gametes you can see. This structure that I mentioned as filiform apparatus over here helps to guide the entry, है ना, मतलब basically it guides these male gametes here, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज को। Also one critical point, the entry is happening via degenerating synergid. ये बहुत क्रिटिकल बात है। काफी लोग यहां गलती कर देते हैं कि सर ये नॉर्मल केस की मैं बात करता हूं या degenerating, so the entry is via degenerating synergid, ठीक है। बाकी अब इससे लिंकअप करके कुछ न्यूमेरिकल्स पूछते हैं जो मैंने ऑलरेडी कराए हैं। Please find a video on this channel itself, numericals in biology, इससे अलाइंड क्वेश्चन तुम्हें मिल जाएंगे। लेकिन क्योंकि इस क्लास को पूरा करने के लिए मुझे उन दो तीन न्यूमेरिकल्स, एक दो डिस्कस, एक दो क्वेश्चन डिस्कस करूंगा दो टाइप के, बाकी और टाइप चाहिए तो न्यूमेरिकल्स वाला वीडियो देखो। इसमें कभी-कभी न्यूमेरिकल्स बनते हैं, जैसे कि एक सबसे कॉमन क्वेश्चन निकल के आता है कि लेट अस से कि तुम्हें 400 सीड्स बनाने, find the number of mitosis and meiosis. In question का मैं अप्रोच सिखा रहा हूं यहां पर, प्रोबेबिलिटी क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी करवाए हुए हैं बहुत सारे। अगर मैं 400 सीड या 400 जाइगोट की बात करूंगा तो मैं 400 पॉलन ग्रेन और 400 एम्ब्रियो सैक की बात करूंगा। तो जहां तक मेरे पास आता है माइटोसिस, तो पॉलन ग्रेन एक बनने में दो माइटोसिस लगता है, तो मैं लिखूंगा 400 मल्टीप्लाइड बाई 2 प्लस एम्ब्रियो सैक एक बनने में तीन माइटोसिस लगता है, तो 400 multiplied by 3, you will have your answer. That is the approach to find the number of mitosis. Male side में 2 से मल्टीप्लाई करो, फीमेल में 3। अगर तुम्हें कभी मियोसिस निकालना हो तो remember for one C one meiosis gives you 4 pollen grain, मतलब 1 pollen grain is equal to 1 by 4 meiosis, मतलब 400 will be 400 by 4 plus 1 meiosis gives you 1 embryo sac. For 400 embryo sac you need 400 meiosis, that will give you number of meiosis. ये जस्ट मैं अप्रोच यहाँ बता रहा हूँ जिससे ये वीडियो कंप्लीट रहे। किसी भी बच्चे को पूरा सॉल्यूशन और भी डिटेल में सीखने हैं, न्यूमेरिकल्स इन बायोलॉजी के एक वीडियो है, प्लीज उसको विजिट करना, क्लैरिटी तुम्हें आ जाएगी। दूसरे प्रकार का जो सवाल निकल करके आता है वो ये आता है, मैं जस्ट एक एग्जाम्पल ले रहा हूं कि let us से मेरे पास एक डिप्लॉइड मेल है और मेरे पास डिप्लॉइड फीमेल है, तो मुझे इससे जो जाइगोट बनेगा उसकी प्लॉइडी क्या है, जो एंडोस्पर्म बनेगा उसकी प्लॉइडी क्या है, ऐसे सवाल निकल सकते हैं। ठीक है, इन सवालों का अप्रोच बहुत सिंपल सा है, ध्यान से सुन लो एक बार कि अगर मेरे पास डिप्लॉइड मेल है तो मेरे पास जो पॉलन ग्रेन है उसमें जो मेल गमीट है वो हैप्लॉइड हुआ, समझे क्या बात को? तो दो हैप्लॉइड मेल गमीट की मैंने बात करी, बात समझ में आ रही है? और मैं यहां पर बात कर रहा हूं डिप्लॉइड फीमेल की, तो फीमेल में एक n प्लस एन कंडीशन है सेंट्रल सेल की, और इसी फीमेल में एक n कंडीशन है किसकी, मेरे पास कौन से स्ट्रक्चर की, एग सेल की मैं बात कर रहा हूं, समझना। तो अब इसको जिसको डिटेल में करना है और न्यूमेरिकल्स का वीडियो विजिट करना है, इसी चैनल पे खोज लेना। फिर अब मैं क्या करूंगा, फ्यूजन करवा दो, तो यहां पर हो गया थ्री एन क्या, एंडोस्पर्म, और मेरे पास क्या हो गया, ये एन और एन मिला करके क्या हो गया, टू एन क्या हो गया, जाइगोट, खत्म कहानी। तो ऐसे प्लॉइडी वॉइडी वाले भी क्वेश्चंस आते हैं बेसिक से। अब इसके बाद इस चैप्टर में क्या है, post fertilization events and post fertilization development, वो मैं मॉर्फोलॉजी में पढ़ाऊंगा, यहां नहीं पढ़ते हम लोग उसको, क्योंकि देखो उसमें क्या पढ़ना है, तुम्हें सीड पढ़ना है, तुम्हें एंडोस्पर्म पढ़ना है, है ना। सीड वगैरह का टॉपिक किस में आता है, मॉर्फोलॉजी में आता है, तो वहीं डिटेल में करवाऊंगा, ठीक है। तो उस पार्ट को morphology post fertilization event sexual reproduction flowering plant में हम नहीं पढ़ रहे, हम लोग इसको पढ़ेंगे मॉर्फोलॉजी ऑफ Flowering Plant में एक साथ जब मॉर्फो करवाऊंगा तो, ठीक है।
दूसरी जरूरी चीज, इसमें आगे का पार्ट में आता है पार्थिनोकार्पी, एपोमिक्सिस, सीड से ही रिलेटेड पॉइंट है, ये सारा पोर्शन मॉर्फो में कवर होगा। इस चैप्टर में यहीं तक डिस्कशन को समाप्त करो, ठीक है। बढ़िया भाई, मैं तुम्हें ये पीडीएफ बिल्कुल से शेयर कर दूंगा। ये था तुम्हारे सामने एक प्यारा सा concept mapping of reproduction in flowering plant, और इसी के साथ ही हमारा हैशटैग डे 12 समाप्त, डे 12 नहीं, डे 12 या 13 जो भी हो रहा है वो हमारा बिल्कुल से समाप्त होता है। Appreciation for all of you whosoever टिका हुआ इस टिल एंड। हमने करीब 2 घंटे में बिल्कुल से यहां पर काम डन एंड डस्टेड किया, ठीक है। कल से हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट हेडिंग की तरफ जा रहे हैं। कल से ह्यूमन फिजियोलॉजी स्टार्ट हो रही है। Everyone, tomorrow's lecture will be most fundamental to understanding, ठीक है। तो कल लेक्चर है, कल 16 फरवरी है, फिर 20 को है, 21 को है, 22 को, 23, 24, 25, 27। इसके साथ हमारे 21 टॉपिक्स क्रैश कोर्स के खत्म हो जाएंगे। और इन 21 टॉपिक्स इतना बढ़िया वेटेज, इतना बढ़िया बेहतरीन टॉपिक्स हैं कि मन अंदर से एकदम प्रफुल्लित खुश हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। तो इतना काम हम डन एंड डस्टेड करेंगे। This is my Telegram, connect right away, the link is pinned in the chat. I'll be sharing the PDF right away on my Telegram channel. Do check that out right now, ठीक है। दूसरी जरूरी जानकारी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, लखनऊ वालों के लिए तो मैंने बता ही दिया। एक और बहुत खास चीज, I am trying to make this accessible online as well. I will let you know once I succeed in this mission. We are starting one proper offline crash course, ठीक है। ये प्रॉपर ऑफलाइन क्रैश कोर्स है, ध्यान से सुनना। बायोलॉजी मैं करवा रहा हूं, केमिस्ट्री रवि सर करवा रहे हैं और फिजिक्स अमित सर करवा रहे हैं। बहुत ही शानदार टीचर है, अनअकैडमी ऑफलाइन लखनऊ में पढ़ाते हैं, ठीक है। So if you are from Lucknow और nearby, this is one offline course with test series that is going to start from 25 March. 35 दिन यानी करीब करीब 200 घंटे में पूरी NEET Biology, फिजिक्स और केमिस्ट्री। सुबह तुम्हें 9 बजे बुलाऊंगा सेंटर पे, शाम को 6 बजे छोड़ूंगा। पूरा दिन मैं वहां पर घिसवाऊंगा और तुम्हारे को एकदम निखर करके बेस्ट रिजल्ट निकलवाऊंगा। मैं अकेले नहीं, यहां पर जो टीम है, साथ में टेस्ट भी होंगे, यानी कि सातों दिन घिसेंगे बैठ करके, ध्यान रखना। I am trying कि मैं इस कोर्स को ऑनलाइन भी एक्सेसिबल करवा पाऊं, अभी तक तो नहीं है एज ऑफ नाउ, ठीक है, सेंटर पे ही एक्सेसिबल है। मैं देखता हूं अगर पॉसिबल होगा तो, ठीक है, क्योंकि अगर ये ऑनलाइन हो जाता है तो जो तुम्हारी फिजिक्स और केमिस्ट्री की समस्या है वो एक पॉइंट पे समाप्त हो जाएगी, क्योंकि फिजिक्स वाले ये जो सर है इनका अप्रोच डिफरेंट है पढ़ाने का, ये बैठ के लिखवाएंगे नहीं तुमको क्रैश कोर्स में, ये बैठ के प्रैक्टिस करवाएंगे और वाया क्वेश्चन तुम्हें कंसेप्ट देंगे। तो I am trying कि I get this online as well, इसको जान करके बिल्कुल से रखेंगे। वी आर स्टार्टिंग दिस यहाँ पर, हाँ, मैं कोशिश कर रहा हूं कि इसका ऑनलाइन स्ट्रीमिंग करवा सकें, ठीक है। I am trying my best कि इसका करवा पाऊं, आई लेट you know, ठीक है, I let you know as soon as possible. As of now ये सेंटर पे एक्सेसिबल कोर्स है बिल्कुल, ठीक है, बढ़िया। एज ऑफ नाउ ये सेंटर पे मैंने ऑलरेडी कहा था कि I try to bring this on plus platform as well, PCB complete. अभी समय है 25 मार्च को, तो अभी हल्ला ना करो।
जहां तक बायोलॉजी की बात है वो मैं यहां भी पूरा कर रहा हूं, ऑफलाइन का मजा अलग है, वहां भी करूंगा, नो डाउट अबाउट that, ठीक है, डन एंड डस्टेड। चलो इसी के साथ हम लोग यहां पर करते हैं छुट्टी। मेरे telegram पे जाके कनेक्ट हो जाना, ठीक है, बिल्कुल से। Let's crack it guys, make sure तुम अपनी अटेंडेंस नीचे कमेंट्स में छोड़ जाओ, ठीक है, ध्यान रखना है इस चीज को। और एक genuine feedback because today we are back on board interface, ठीक है। Just let me know once more, तुम लोग ना श्योर नहीं बताते हो। Shall we continue because next human physiology जा रहा है, कहां पढ़ना है तुमको, खड़े खड़े मैं पढ़ाऊं कि बैठे बैठे पढ़ाऊं? मेरा तो अब तुम जैसे बताओगे, मैं तो दोनों में कंफर्टेबल, मैं तो सोते सोते भी पढ़ा दूं, मुझे क्या दिक्कत है, ठीक है। तो बाकी we are going to again start with human physiology tomorrow. See you tomorrow in class 9 PM sharp on time. और कहां गया जरूरी चीज, कल शाम को 5 बजे प्रैक्टिस है Sexual Reproduction Flowering Plant का, क्लास में समय पर है ना, शाम को 5 बजे अनअकैडमी के लर्निंग ऐप के ऊपर है। अगर कोड वोड मांगता है तो प्रणव लाइव ये कोड चिपकाना, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, अटेंडेंस अपनी छोड़ के जाना।